होली के इस शुभ अवसर पर हरियाणा अड्डा 24/7 आपके लिए लेकर आए हैं हरियाणा महापैक मात्र ग्यारह सौ निन्यानवे रुपए में, वो भी डबल वैलिडिटी के साथ, जिसमें आपको मिलेंगी लाइव क्लासेस, रिकॉर्डेड क्लासेस और फ्री स्टडी मटेरियल। तो आज ही प्ले स्टोर से डाउनलोड करें अड्डा 24/7 ऐप।
ज़िंदगी रंगहीन हो जाती है, गंधहीन हो जाती है, स्वादहीन हो जाती है, तो फिर ज़िंदगी का कोई फ़ायदा नहीं होता है। लेकिन जिस दौर में आप जी रहे हैं उस दौर में रंगों का जो असली अर्थ है, रंगों का जो सच्चा अर्थ है, रंगों का मतलब है आज के समय में सरकारी नौकरी। आपको पता है, और मेरे हिसाब से जो इस फेज में जीता है उससे बेहतर इस चीज़ को कोई नहीं जान सकता है। तो अगर आप अपनी ज़िंदगी को रंगीन बनाना चाहते हैं तो आपको क्या करना होगा, आपके लिए हम इस होली के त्यौहार पे, इस होली के अवसर पे अगर हम ये कहें कि हम आपको होली की बधाई देते हैं, तो ये मात्र एक शब्द होंगे कि हम आपको होली की बधाई देते हैं, जो आज के समय में फेसबुक और व्हाट्सएप का ये जो ज़माना है इसमें बहुत प्रचलित है, बहुत चल रहा है। लेकिन हम आपको वास्तव में होली का उपहार देते हैं और होली के लिए हम आपके लिए बहुत कुछ स्पेशल लेके आए हैं। अब आपका ये पूछना जायज़ है कि आप हमें होली किस प्रकार से विश करना चाहते हैं, किस प्रकार से देना चाहते हैं। तो अब मैं आपको बताता हूं कि अब हम आपको होली किस प्रकार से देना चाहते हैं। आप सभी के लिए जो अड्डा 24/7 की पूरी टीम है और स्पेशली हरियाणा अड्डा 24/7 की पूरी टीम है, आप देखेंगे कि सिंपली आपको गूगल ओपन करना है। जब आप गूगल ओपन करेंगे तो यहाँ पे आपको सर्च करना है अड्डा 24/7। जैसे ही आपने यहाँ अड्डा 24/7 सर्च किया, जो सबसे पहला लिंक है वहां पे जाने के बाद आप ऑल कोर्सेज यहाँ पे आएगा आपके सामने, और इसमें आपको स्टेट एग्जाम सेलेक्ट करके और हरियाणा सेलेक्ट कर लेना है। जैसे ही हरियाणा सेलेक्ट करते हैं, यहाँ हरियाणा महापैक, जिस महापैक की त-, को परचेज करके आप हरियाणा के जितने भी मुख्य एग्जाम हैं, हरियाणा पुलिस हो, सीईटी हो, ग्रुप सी हो, ग्रुप डी हो, सभी की तैयारी एक साथ कर सकते हैं, जिसमें 1000 घंटे की लाइव क्लासेस, बारह सौ बहत्तर टेस्ट सीरीज, छह सौ पैंतीस ई बुक, बारह सौ छियालीस वीडियोज, और इसके अलावा आप देख रहे हैं कि Haryana police, group C, group D, CET सभी एग्जाम कवर होंगे। सिंपली बाई नाउ करिए और बाई नाउ करके यहाँ पे कोड अप्लाई कर दीजिए वाई एट वन सेवन। जैसे ही इस कोड को अप्लाई करते हैं, आपको ये जो कोर्स है ये सिर्फ एक हज़ार चौरानवे, वन जीरो नाइन फोर। अगर आप अपने दोस्तों के साथ कहीं पार्टी करने बैठ जाते हैं तो इससे ज़्यादा खर्च आपका आ जाएगा। यहाँ पे आपको पूरी हरियाणा अड्डा 24/7 की टीम इस प्राइस में, जो कि एक नॉमिनल प्राइस है, आपके लिए बेहतरीन तरीके से लगी हुई। चलिए, तो अब कोड जो है वो वाई एट वन सेवन यूज करना है। और अब इस कहानी को, इस एपिसोड को शुरू करते हैं तो एक बार सभी लोग इस सेशन को शेयर कर देंगे, एक बार लाइक कर देंगे और उसके बाद आज जो हमारा टॉपिक है उस टॉपिक को हम शुरू करते हैं, अपनी ज्योग्राफी की इस कक्षा को प्रारंभ करते हैं। चलिए आ जाइए शुरू करें तो। तो ये अब आपके सामने आज का जो पहला सवाल है वो पहला सवाल आपके सामने आपकी स्क्रीन पे है और बताइए इस सवाल का जो आंसर होगा। जय श्री राम शिक्षा, इस सवाल का जो आंसर होगा उस सवाल का आंसर क्या होगा, ठीक है। चलिए ये सवाल है, ये कहता है कि जो स्टार्ट कर दिया है, स्टार्ट कर दिया है, ठीक है। तो ये कहता है, पहला सवाल है ये, ठीक है, और ये किसी एग्जाम में आया है, यूपीपीसीएस में आया है, ठीक है, बट आसान सवाल है, ठीक है, ऐसी कोई बात नहीं है। तो क्या पूछता है ये देखो, शुरू करते हैं, स्टार्ट करते हैं। तो इसने अपने से कहा कि आप ये बताओ कि भारत के सर्वोच्च न्यायालय ने संविधान की मूल संरचना के सिद्धांत को प्रतिपादित किया कि जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया है, सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया है, जो भारत का सर्वोच्च न्यायालय है, Supreme Court of India enunciated the doctrine of the basic structure of the constitution, कि भारत सरकार ने कब कहा कि पहली, सुप्रीम कोर्ट ने कब पहली बार कहा कि यह संविधान की मूल संरचना है। जो इसने शब्द लिखा कि संविधान की मूल संरचना है, तो वो संविधान की मूल संरचना को कब इंटरप्रेट किया गया, कब बताया गया। तो इसका जो आंसर है वो आंसर देखो, बहुत सारे लोगों ने डी बता दिया है, चलो ठीक है, डी बता दिया है। तो अगर हम डी ऑप्शन की बात करें तो डी ऑप्शन में वो कहता है कि केशवानंद भारती केस, ये जो केशवानंद भारती केस था, ये केस था Kesavananda Bharati versus the state of the Kerala. तो ये किस स्टेट का केस था? ये केरल का केस था, ठीक है। इसका जो जजमेंट आया वो 1973 में, 1973 में, 1973 में। तो इस जजमेंट में सुप्रीम कोर्ट जो था भारत का, जो सर्वोच्च न्यायालय है, सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि जो भारत की पार्लियामेंट है वो संविधान की जो मूल संरचना है उस संविधान की मूल संरचना के साथ छेड़खानी नहीं कर सकती। बाद में इस जजमेंट को चेंज भी कर दिया गया, ठीक है, बहुत सारे नियम कानून आए बाद में, ठीक है, उसमें मैं चाहूंगा तो बहुत ज्यादा डिटेल्ड हो जाएगा। बट अगर हम सवाल की बात करें तो इस सवाल ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने संविधान की मूल संरचना के सिद्धांत को प्रतिपादित कब किया, तो संविधान की मूल संरचना को प्रतिपादित किया 1973 में, इन द 1973, जो केशवानंद भारती केस था, उस केशवानंद भारती केस में संविधान की मूल संरचना के बारे में बताया गया कि आप संविधान की जो मूल संरचना है उसके साथ छेड़खानी नहीं कर सकते, जो ओरिजिनली कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा हुआ है वो एज इट इज रहेगा। तो सवाल का जो आंसर होगा वो सवाल का आंसर क्या हो जाएगा, D will be the correct answer of this question. Is it okay? ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट जो सवाल है आपका वो बताओ क्या आएगा आंसर इसका। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है इस सवाल का आंसर करो कि इस सवाल का जो आंसर आएगा वो क्या आएगा।
चलिए, और एक बार ना यार रिप्लाई करते रहो, आप लोग रिप्लाई करते रहेंगे तो बेहतर रहेगा, अच्छा रहेगा, ठीक है। और ये सवाल कहता है आपसे कि आप इस सवाल का आंसर बताएं, ठीक है। तो सवाल का जो आंसर है वो बताओ एक बार, ठीक है, कि क्या आंसर आएगा इसका। और यार थोड़ा ना रिप्लाई करते रहो, आप लोग रिप्लाई करते रहोगे तो क्लास जो है वो थोड़ी सी आनंद में चलती रहेगी। देखो ये कहता है कि टी इज प्रोड्यूस्ड, ठीक है जी, टी प्रोड्यूस होती है in which of the following regions of the India, कि जो चाय है वो किन, ठीक है, जो चाय है वो भारत के निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में चाय का उत्पादन किया जाता है। चलो देखते हैं। तो इसने कहा कि तराई रीजन बॉर्डरिंग नेपाल। तो कल भी मैंने शायद आपको कल की क्लास में भी डिस्कस किया था कि जो तराई का मैदान है वो तराई का मैदान उसी को कहा जाता है जो नेपाल के बॉर्डर को के साथ क्या है, अटैच है, ठीक है। अगर हम नेपाल का उपजाऊ मैदान देखें, the fertile plains of the Nepal अगर हम देखें तो नेपाल में जो उपजाऊ भूमि है वो सारी किस क्षेत्र में आती है, तराई क्षेत्र में ही आती है। और उसके अलावा अगर हम भारत में बात करें तो जो मुजफ्फरपुर का एरिया है, ठीक है, जो मुजफ्फरपुर पड़ता है बिहार में, या फिर हम गोरखपुर का एरिया देखें तो गोरखपुर पड़ता है आपका उत्तर प्रदेश में। और ये आप जानते हैं कि ये जो क्षेत्र है ये नेपाल का बॉर्डर क्षेत्र है, नेपाल के साथ सीमा बनाता हुआ क्षेत्र है। तो अगर ये एरिया नेपाल के साथ सीमा बनाता हुआ क्षेत्र है तो ऑब्वियस सी बात है कि तराई रीजन बॉर्डरिंग नेपाल जो है वहां पे आपकी चाय की, चाय को क्या चाहिए, चाय को ढलान चाहिए। चाय की जो खेती है, चाय की खेती वहां पे होती है जहां पे क्या हो, स्लोपी एरिया हो। स्लोपी का मतलब स्लोप हो, स्लोप का मतलब वहां पे क्या हो, ढलान हो। उसके बाद कहता है केरला और कर्नाटका। तो केरला और कर्नाटका में आपको पता है कि पहाड़ी क्षेत्र है। पहाड़ी क्षेत्र कौन सा है, जब ईस्टर्न घाट का क्षेत्र है, जो वेस्टर्न घाट का क्षेत्र है, जो पूर्वी घाट है और जो पश्चिमी घाट है, तो पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट का जो एरिया मिलता है तो ये नीलगिरी की पहाड़ियों पे दोनों एरिया मिलते हैं। तो नीलगिरी की पहाड़ियां हो गई, इलायची की पहाड़ियां होगी, पालनी पहाड़ियां होगी, सेवरोय हो गया, जावदी हो गया, क्योंकि पूर्वी घाट जो है उसको सेवरोय और जावदी कहा जाता है, सेवरोय और जावदी कहा जाता है उसको इसमें तमिलनाडु में, ठीक है। तो ये जो पूरा क्षेत्र है ये पहाड़ी क्षेत्र है, अच्छे खासे हिल स्टेशन है। जैसे आपने सुना हो उदगमंडलम, ऊटी, ऊटी जो है वो बहुत फेमस हिल स्टेशन है। इसके अलावा आपका ये है वहाँ पे जो नीलगिरी की पहाड़ियाँ हैं, नीलगिरी की पहाड़ियों में एक साइलेंट वैली भी है, चुप घाटी, साइलेंट वैली। उस साइलेंट वैली में जो झींगुर होता है वो झींगुर नहीं मिलता है, झींगुर जो चर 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 की आवाज करता है, इसलिए उसका नाम साइलेंट वैली है। और इसके अलावा पश्चिमी घाट का जो बाकी क्षेत्र है, वो पश्चिमी घाट का बाकी क्षेत्र किसमें आता है, वो बाकी क्षेत्र जो पश्चिमी घाट का है वो हम ये कह सकते हैं कि बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट, जैव विविधता हॉटस्पॉट, तो उसमें भी आता है कि वहां पे जो जैव विविधता है उसके खत्म होने का जो खतरा है वो खतरा बना हुआ है, इसलिए वो क्या है, हॉटस्पॉट है। तो ये भी ठीक है। उसके बाद है असम दुआर्स। ये जो शब्द लिखा हुआ है ना दुआर्स, इसका मतलब पता है क्या है? देखो क्या होता है कि जो तराई का क्षेत्र है, जो तराई का क्षेत्र है, जो आपने यहां पे बताया कि बॉर्डरिंग नेपाल, जो तराई का क्षेत्र है, तो इस तराई के क्षेत्र को पूर्वी हिमालयाज में, या फिर पूर्वी हिमालयाज नहीं कहते, आप कहते हो पूर्वी भारत में, इसको पूर्वी भारत में क्या कहा जाता है, दुआर कहा जाता है। दुआर का मीनिंग क्या होता है? देखो ये दुआर है, दुआर, D U D O A R या फिर D U A R, D U A R या फिर D O O A R. ये जो दुआर है, इस द्वार का अर्थ क्या होता है, इस द्वार का मीनिंग क्या होता है? ये द्वार है एक बंगला भाषा का शब्द, और बंगला भाषा का शब्द होने के कारण इस द्वार का अर्थ क्या होता है, इसका अर्थ होता है रास्ता, और इसका अर्थ होता है way to Himalayas. This is meaning of the way to Himalayas. इसका अर्थ है वे टू हिमालयाज का मतलब क्या हुआ कि हिमालय जाने का रास्ता, हिमालय जाने का रास्ता। और आपको बताऊं मैं कि आपने एक बहुत फेमस जगह है जो जरूर सुनी होगी, जिस जगह का नाम है सिलीगुड़ी, ठीक है। ये जो सिलीगुड़ी है ना, ये सिलीगुड़ी दुआर रीजन में ही आता है। सिलीगुड़ी जो है, सुना होगा, जरूर सुना होगा Siliguri. Siliguri is under the Duar area. तो ये भी क्या है, ठीक है, ये भी ठीक है, ये भी ठीक है। कच्छार की पहाड़ियां हैं, कच्छार की पहाड़ियों में भी चाय होती है, और उड़ीसा का भी जो हिल स्टेशन है वहां पे भी क्या होती है, चाय की खेती की जाती है। तो यहाँ पे भी चाय की खेती की जाती है। तो D will be the correct answer of this question. इस सवाल का जो राइट आंसर होगा, इस सवाल का जो करेक्ट आंसर होगा वो क्या होगा, डी होगा। तो चाय जो है वो चाय में जो लीडिंग स्टेट है, चाय की जो खेती होती है वो चाय में जो लीडिंग स्टेट है वो असम है, ठीक है। असम में अच्छी खासी चाय होती है, और असम का जो एरिया है, असम का जो क्षेत्र है, मैं आपसे बताऊं कि असम के क्षेत्रों में जो हम भारत का मानक समय लेते हैं, तो याद रखना इस चीज को लिख लेना कहीं अपना स्टार मार्क करके एक साइड में, असम के क्षेत्रों में भारत के मानक समय को आज भी नहीं माना जाता है। कुछ एरिया ऐसे हैं जो भारत के मानक समय को नहीं मानते हैं। उसका कारण क्या है? उसका कारण यह है कि भारत क्या है कि अगर हम भारत की बात करते हैं, अगर हम इंडिया की बात करते हैं, तो आप एक चीज समझो, आप एक चीज समझो कि अगर आपने ये इंडिया लिया तो यहां से गुजरात से और आपका कहां तक जाता है ये, ये अरुणाचल प्रदेश तक ऐसे स्ट्रेच है। ये जो स्ट्रेच है ये अड़सठ डिग्री है, ये सत्तानवे डिग्री, अड़सठ डिग्री सात मिनट, सत्तानवे डिग्री पच्चीस मिनट, वो ठीक है। बट यहां तक का जो स्ट्रेच है ना वो लगभग कितना हो जाता है, बीस डिग्री का। और बीस डिग्री का मतलब हो जाने के कारण भाई कितना हो गया, बीस हो गया, तीस हो गया, तीस हो गया नहीं, तीस डिग्री का स्ट्रेच हो गया। तो तीस डिग्री के स्ट्रेच का मतलब ये हो गया, एक डिग्री में चार मिनट होते हैं, एक सौ बीस मिनट, और एक सौ बीस मिनट का मतलब ये हो गया दो घंटे। अब आप एक बात बताओ, एक चीज समझो, मैं आपके एक कंसेप्ट क्लियर कर देता हूं यहाँ पे। एक चीज समझो कि यहां पे मान लो भारत में ऑफिस जाने का समय पूरे इंडिया में नौ बजे है, ठीक है। अब यहां जो सूर्य उदय होगा, ये पूर्व की तरफ है, यहां जब सूर्य उदय होगा तो यहां में और यहां में कितने घंटे का फर्क हो गया, दो घंटे का फर्क हो गया। अब जो भारत का ग्रीनिच टाइम है वो लगभग भारत के बीच से है, लगभग बीच से है ऑन एन एवरेज। तो अगर हम ये देखें कि यहां अगर सूरज पांच बजे निकलेगा तो यहां सूरज कितने बजे निकलेगा, सात बजे निकलेगा। अब यहां सूरज पांच बजे निकला और ऑफिस जाने का टाइम है दस बजे, तो पांच बजे से दस बजे तक जनरली क्या होता है, सनराइज हो गया, अगर सूर्य उदय हो गया तो सुबह हो गई, लोगों के उठने का टाइम हो गया। तो अगर यहां पे पांच घंटे उन्होंने काम नहीं किया तो उनके दिन के पांच घंटे खराब हो गए कि नहीं हो गए, कि मेरे को ऑफिस जाना है, ऑफिस जाना है, ऑफिस जाना है, ऑफिस जा नहीं पाया, तो पांच घंटे का लैक आ गया कि नहीं आ गया, टाइम हो गया। इसी तरह रात को जब ऑफिस छूटेगा शाम को, मान लो पांच बजे ऑफिस छूटा, तो यहां अगर सर्दियों का मौसम है तो सर्दियों के मौसम में पांच बजे क्या हो जाता है, साढ़े पांच बजे छह बजे जो दिन होता है वो एकदम ढल जाता है और अंधेरा होने शुरू हो जाता है। अब यहां तो पांच बजे ठीक है, लेकिन इनका तो जो दिन है वो तीन बजे ही अंधेरा होना शुरू हो गया होगा। तो अब एक बात बताओ, यहां के लोगों को और यहां के लोगों को बड़ी समस्या होगी कि नहीं होगी? अरे मेरी बात समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे हो? मेरे को एक बार यार रिप्लाई करके बताओ एक तो, जितने भी लोग हो चलो बताओ, ठीक है। लाइक वाइक तो चलो शेयर वेयर तो तुम नहीं करते हो, बट एक बार जितने भी लोग हो बताओ मुझे एक बार, मेरी बात समझ में आई कि यहां में और यहां में कितने घंटे का टाइम लैक हो गया, दो घंटे का टाइम लैक हो गया। अब यहां के लोग और यहां के लोगों के लिए बड़ी समस्या का विषय होगा कि नहीं होगा? तो इसलिए जो चाय की खेती करने वाले लोग हैं जो आसाम के क्षेत्रों में रहते हैं, वो ये मानते हैं कि सर हम आपके टाइम को फॉलो नहीं करेंगे, हम अपने टाइम से उठेंगे, जब सूर्य उदय हो गया हम उठ जाएंगे, हम अपना काम धंधे पर चले जाएंगे, जब शाम ढलेगी तो हम अपने घर आ जाएंगे, हमें आपके समय से कोई मतलब नहीं है। और इसको कहते हैं आसाम में चाय बागान समय, इसको कहते हैं आसाम में चाय बागान समय। समझ आई मेरी बात? ठीक है, इज इट क्लियर?
समझ आ गई बात? तो चाय जो है उसमें लीडिंग स्टेट कौन सा है? असम है। और अगर यहां पर मैं एक छोटा सा डिस्कशन और कर लूं तुम्हारे साथ, और वो डिस्कशन मैं कर लेता हूं कॉफी का। देखो कॉफी का भी सवाल पूछा जाता है। जो कॉफी होती है वो कॉफी, कॉफी भारत में कहां पे होती है सबसे ज्यादा? कॉफी होती है भारत में कर्नाटका में सबसे ज्यादा, कर्नाटक राज्य में सबसे ज्यादा होती है कॉफी। और जो कर्नाटक राज्य है, ठीक है सर जी, ज्योग्राफी प्रैक्टिकल क्लास में एक डिग्री में तो 60 मिनट बता रहे थे, बिल्कुल सही बता रहे थे शिक्षा, एक डिग्री में 60 मिनट होती है, कोई गड़बड़ नहीं है इसमें। वो एक डिग्री में एक डिग्री बराबर 60 मिनट ऐसे होती है, ठीक है, और एक मिनट बराबर 60 सेकंड वो ऐसे होती है, सही है वो, ठीक है। समझ आ रहा है विकास? तो भाई बताते रहो एक बार थोड़ा सा। तो यहां मैं बात कर रहा हूं एक डिग्री में 4 मिनट, वो इसकी बात कर रहा हूं मैं, ये जो लॉन्जिट्यूड होते हैं ना, जो देशांतर होते हैं, इन देशांतरों की बात कर रहा हूं मैं। जो ग्रीनिच टाइम है, जो 0 डिग्री ग्रीनिच मेरिडियन है, जहां से मानक समय लिया जाता है, वहां से देखो ये जो लॉन्जिट्यूड है 360 होते हैं, जो पूरा रोटेशन होता है वो 360 डिग्री का होता है। तो 360 डिग्री घूमने में 24 घंटे लगे, तो 24 घंटे के मिनट बन गए ना, 24 गुणा 60, 360 डिग्री के रोटेशन में 24 घंटे लगे। पृथ्वी जब एक बार अपने अक्ष पर घूमती है तो एक दिन और एक रात बनाती है, तो 360 डिग्री में ये हो गया, तो एक डिग्री में क्या हो गया, 24 गुणा 60 बटे 360, और ये 60 पे काट, 6 पे काट के, और ये आ गया 4 मिनट। ये 4 मिनट बता रहा हूं मैं, एक डिग्री में 4 मिनट, और ये डिग्री जो है उसको एंगुलर मेजरमेंट में लेते हैं तो एक डिग्री में 60 मिनट होते हैं, बिल्कुल सही बात है, और एक मिनट में 60 सेकंड होते हैं। क्लियर है? ठीक है, चलो अब देखो मैं बात कर रहा था कॉफी की। तो जो कॉफी सबसे ज्यादा होती है वो कॉफी कहां होती है? कॉफी होती है कर्नाटका में। कर्नाटका में भी लिख लो, एक जगह है जिसका नाम है कुर्ग, और ये जो कुर्ग है ये कहां पे पड़ती है? ये पड़ता है मडिकेरी। कुर्ग में कौन सी जगह पड़ती है? मडिकेरी, ठीक है। ये कुर्ग मडिकेरी की जो जगह है यहां कॉफी की पैदावार सबसे ज्यादा की जाती है, और यहां जो कॉफी होती है उस कॉफी में सबसे ज्यादा जो होती है कॉफी वो होती है दो प्रकार की कॉफी, अरेबिका, अरेबिका और रोबस्टा। अरेबिका और रोबस्टा, ये दो प्रकार की कॉफी सबसे ज्यादा होती है, ठीक है। कॉफी का एक प्रकार और भी होता है, लिख लो, एक और होता है लिबेरिका, लिबेरिका। वैसे तो ठीक है, ये तीन फेमस टाइप है। वो कई बार क्या करता है, कई बार पूछा गया सवाल है कि ये नाम पूछ लेता है कि ये नाम कौन सी किस चीज के हैं, कॉफी के हैं, चाय के हैं, किसके हैं। तो आप ये नाम लिख लेना तीनों। एक तो अरेबिका, एक मिनट में बता देता हूं, एक तो क्या लिख लो, अरेबिका लिख लो, एक क्या लिख लो, रोबस्टा लिख लो, और एक क्या लिख लो, लिबेरिका लिख लो। ये तीनों के जो तीनों हैं, ये तीनों के जो तीनों हैं ये कॉफी के नाम है, अरेबिका, रोबस्टा और लिबेरिका। और मैं आपको बताना चाहूं कि जो आपके फील्ड मार्शल हुए, फील्ड मार्शल, फील्ड मार्शल समझते हो क्या होते हैं? फील्ड मार्शल जो है, जो हाईएस्ट ऑनरेरी रैंक होता है आर्म्ड फोर्सेस का, जो भारतीय सेनाएं होती हैं, जो आपकी आर्मी हो, नेवी हो, एयरफोर्स हो, उसमें फील्ड मार्शल सबसे बड़ा पद होता है। तो अभी एक मूवी भी आई थी ना, सैम, सैम बहादुर, ठीक है, तो जो सैम मानिकशा थे, सैम मानिकशा भी फील्ड मार्शल थे, ठीक है। तो के एम करियप्पा जो थे फील्ड मार्शल, के एम करियप्पा, के एम करियप्पा, ठीक है, वो के एम करियप्पा जो थे, वो के एम करियप्पा भी कहां से संबंध रखते हैं? कुर्ग से संबंध रखते हैं। बात समझ में आई? अरे हरियाणा के रहने वाले हो तुम, अपने हरियाणा में क्या है, अपने हरियाणा में एक टेंडेंसी है, ठीक है, कि हम फौज पुलिस की तैयारी सबसे ज्यादा करते हैं कि नहीं करते हैं? अगर तुम हरियाणा की इकोनॉमी देखोगे ना, तो हरियाणा की इकोनॉमी आर्मी पे बहुत ज्यादा डिपेंड करती है, चाहे वो आर्मी हो, चाहे वो नेवी हो, चाहे एयरफोर्स हो, आपकी पैरामिलिट्री फोर्स हो, बीएसएफ, सीआरपीएफ, आईटीबीपी। मैं नहीं मानता कि हर दो घर में से एक घर ऐसा जरूर होगा जिसमें एक आदमी फौज में नौकरी करता होगा। तुम अपने अड़ोस पड़ोस में, अपने एरिया में नजर फैला के देख लो कि आपकी भी घर में, परिवार में, ठीक है, कोई ना कोई आर्मी में जरूर होगा। अगर आपके परिवार में नहीं है तो आपके पड़ोस में जरूर कोई ना कोई आर्मी में होगा, ठीक है। और किसी भी प्रोफेशन में नहीं मिलेंगे, आर्मी में हो या फिर आपका सीआरपी में हो, नेवी में हो, air army, navy, air force, ये तो तीन डिफेंस फोर्स होगी, ठीक है। उसके अलावा जो central armed police force, paramilitary force नहीं होती है, सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्सेज क्या क्या होती हैं आपकी? सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्स होती है आपकी सीआरपीएफ, बीएसएफ, आईटीबीपी, एसएसबी, ठीक है, और सीआरपीएफ, सीआईएसएफ, एसएसबी, आईटीबीपी, ये जो बीएसएफ, ये आपकी paramilitary central armed police force होती हैं। और पैरामिलिट्री फोर्स जो होती हैं उसमें आता है आपका असम राइफल और आपका आता है कोस्ट गार्ड, ठीक है। क्लियर होगी बात, समझ आ गई मेरी बात, ठीक है। तो आपका यहां अपने हरियाणा में जिस प्रकार से आर्म्ड फोर्सेस के लिए जो जुनून होता है, अपने लोगों का जुनून होता है ना वर्दी का, कि वो चाहिए, यूनिफॉर्म चाहिए, इसी तरह जो कुर्ग के लोग हैं इनके अंदर भी एक टेंडेंसी होती है। कुर्ग के लोगों के एक अंदर टेंडेंसी होती है कि नौकरी करेंगे तो फौज की करेंगे, नहीं तो अपना घर पे ही कोई काम कर लेंगे और कोई नौकरी नहीं करेंगे। समझ आई मेरी बात? तो जो के एम करियप्पा हुए फील्ड मार्शल, वो यहीं से हुए, ठीक है। जब इनके बेटे को पाकिस्तान ने बंदी बना लिया था, तो पाकिस्तान के उस टाइम पे जनरल थे, पता नहीं मेरे को नाम ध्यान नहीं आ रहा कौन से थे, वो के एम करियप्पा के साथ काम किए हुए थे, ठीक है। तो उन्होंने इससे बात की और कहा कि आपके बेटे को हम छोड़ सकते हैं, तो इन्होंने कहा कि मेरे बेटे को छोड़ने की जरूरत नहीं है। जिस प्रकार का सुलूक और जो कैदी हैं आपके, जो प्रिजनर ऑफ वॉर हैं, उनके साथ किया जाता है, ऐसे ही इनके साथ किया जाए, ठीक है।
तो <clears throat> ये जो है ये आपका क्या है, ये आपका कॉफी के बारे में है। तो कॉफी आपकी कहां पे होती है? कर्नाटका में होती है, कुर्ग में होती है, अरेबिका, रोबस्टा, लिबेरिका होती है। और यहीं पे आपकी जो कॉफी की फसल को मद-, पकने में मदद करती है वो हवाएं होती हैं, उनको बोलते हैं चेरी ब्लॉसम, ठीक है, जो प्री मानसून विंड होती है, जो मानसून से पहले हवाएं चलती है। चलें नेक्स्ट पे, इज इट ओके? हाँ भाई क्लियर है, मूव करें नेक्स्ट क्वेश्चन पे। चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं, नेक्स्ट बताओ। चलिए भाई बताइए, आंसर करिए इसका, क्या आंसर आएगा? कुर्ग मडिकेरी, हाँ कुर्ग मडिकेरी। देखो ये कहता है निम्नलिखित में से कौन भारत के संविधान की मूल विशेषता नहीं है? कौन सी भारत के संविधान की मूल विशेषता नहीं है? ठीक है, तो ये है आपका चार ऑप्शन है कि संविधान की मूल विशेषता क्या नहीं होगी। तो संविधान की मूल विशेषता क्या नहीं है, उसने ये पूछा है which of the following is not a basic feature of the constitution of the India. Basic feature कौन सा नहीं है? तो सबसे पहले कहता है मौलिक अधिकार, फंडामेंटल राइट्स। तो फंडामेंटल राइट्स तो बेसिक स्ट्रक्चर होगा, अगर फंडामेंटल राइट नहीं होंगे, मौलिक अधिकार नहीं होंगे, तो मौलिक अधिकारों के बिना तो हम जी नहीं सकते, रह ही नहीं सकते। मौलिक अधिकार तो सबसे जरूरी चीज है, फंडामेंटल राइट्स तो होंगे ही होंगे, होंगे जी। इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी, कि जो न्यायपालिका है, न्यायपालिका की स्वतंत्रता। आपको पता है कि न्यायपालिका एक इंडिपेंडेंट बॉडी है, जो जुडिशियरी है वो इंडिपेंडेंट है। जुडिशियरी किसी चीज पे निर्भर, जुडिशरी किसी चीज पे निर्भर नहीं करती। जिस दिन न्यायपालिका बंद जाएगी, जिस दिन न्यायपालिका बन जाएगी उस दिन बहुत सी चीजें देश में खराब हो जाएंगी। इसीलिए तो आज भी हम कहते हैं कि हमें कानून व्यवस्था पे, हमें अपनी न्याय व्यवस्था पे विश्वास है कि वहां पे देर हो सकती है डिसीजन आने में, लेकिन कभी भी गलत डिसीजन नहीं आएगा। और ये हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का कह लो, चाहे हमारे लीगल सिस्टम का कह लो, चाहे हमारी न्यायपालिका की कह लो, कि यही रीजन है कि धीरे-धीरे काम चलता है। क्यों चलता है धीरे-धीरे काम? कि सारे तथ्य, सारे सबूत सामने आने चाहिए, क्योंकि हमारी न्यायपालिका इस सिद्धांत पर कार्य करती है कि चाहे बेशक 100 अपराधी छूट जाएं, लेकिन एक निर्दोष को सजा नहीं मिलनी चाहिए। कि चाहे हमारे सौ अपराधी छूट जाएं लेकिन निर्दोष नहीं फंसना चाहिए। निर्दोष फंस गया तो फिर क्या हो जाएगा, जुडिशरी पे क्वेश्चन मार्क लग जाएगा। तो हमारी न्यायपालिका है वो क्या है, स्वतंत्र है। सबसे पहले सेशन कोर्ट होते हैं, सेशन कोर्ट से पहले सीजीएम होते हैं, चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट होते हैं, वो कोर्ट होते हैं। उसके बाद सेशंस कोर्ट होते हैं, सेशन कोर्ट के बाद हाई कोर्ट होते हैं, और हाई कोर्ट के बाद क्या होता है, सुप्रीम कोर्ट होता है। और पूरे देश में यही न्यायपालिका चलती है, पूरे देश में न्यायपालिका जो है वो इसी प्रकार से चलती है, राज्यों का इसमें कोई वो नहीं होता है। उसके बाद कहता है फेडरलिज्म, संघवाद। संघ, संघवाद का मतलब क्या होता है? संघवाद का अर्थ यह होता है कि एक्चुअल में संघीय सरकार वो होती है कि जब एक देश है, ठीक है, एक देश है और उस देश के अंदर छोटे-छोटे राज्य हैं, उस देश के अंदर छोटे-छोटे राज्य हैं, तो संघीय सरकार उसको कहेंगे कि इस देश की अपनी शक्तियां हैं और इस राज्य की अपनी शक्तियां हैं। अब अगर हम भारत की बात करते हैं तो आप एक बात बताओ, भारत में संघीय सरकार है कि नहीं है? भारत में फेडरलिज्म है या नहीं है, संघीय सरकार है कि नहीं है? चलो आप बताओ, एक बार रिप्लाई करके बताओ मुझे कि भारत की जो सरकार है, भारत का जो सिस्टम है, क्या वो संघीय सरकार है या नहीं है? चलो रिप्लाई करो, बताओ, है संघीय सरकार? अच्छा, संघीय सरकार अगर है तो आपने पढ़ा होगा कि आपके पास तीन सूचियां होती हैं, ठीक है। एक तो केंद्रीय सूची होती है, ठीक है, फिर उसके बाद राजकीय सूची, राज्यीय सूची होती है, उसके बाद समवर्ती सूची होती है, ठीक है। इसको क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं यूनियन लिस्ट, अंग्रेजी में यूनियन लिस्ट। ये होती है स्टेट लिस्ट, और ये जो होती है ये होती है कंकरेंट लिस्ट, कंकरेंट लिस्ट। ये तीन सूचियां होती हैं। अगर हम इन तीन सूचियों की बात करते हैं तो इसमें वो नियम कानून बताए गए हैं जिन पर केंद्र सरकार नियम बना सकती है, ठीक है जी। राज्य सूची वो होती है जिसमें राज्य सरकार नियम कानून बना सकती है। अब इन चीजों को हम देखते हैं तो इन चीजों को हम देख के क्या समझते हैं कि हमारा जो देश है वो क्या है, संघीय सरकार है। कि राज्य के उन्होंने विषय अलग बता दिए कि आपके राज्य के विषय ये हैं, आप इन पे, जैसे मान लो एजुकेशन है तो आपको पता है ना हर राज्य में गवर्नमेंट स्कूल होते हैं, तो गवर्नमेंट स्कूल होते हैं तो उन पे कौन नियम कानून बनाता है? राज्य सरकार बनाती है।
भाई हरियाणा का है तो हरियाणा सरकार बनाएगी, राजस्थान का है तो राजस्थान सरकार बनाएगी, उत्तर प्रदेश है तो उत्तर प्रदेश सरकार बनाएगी। लेकिन जो समवर्ती सूची होती है इस पे कौन नियम कानून बना सकता है? केंद्र सरकार भी बना सकती है, राज्य सरकार भी बना सकती है। लेकिन जब किसी एक पर्टिकुलर विषय पर केंद्र सरकार और राज्य सरकार दोनों ने कोई नियम कानून बना दिया तो उस पर वह कानून प्रिवेल करेगा जो केंद्र सरकार ने बनाया होगा, ना कि वह कानून करेगा जो कि राज्य सरकार ने बनाया होगा। अब आप एक बात बताओ, अब संघीय सरकार कैसे हुई? नहीं हुई संघीय सरकार। दूसरी बात सुनो, दूसरी बात यह है कि हर राज्य में एक राज्यपाल होता है, आपको पता है राज्यपाल होता है। जब कोई एक्ट बनता है, जब कोई बिल पास होता है किसी भी राज्य की विधानसभा में, तो जिस प्रकार से केंद्र सरकार में वो राष्ट्रपति के पास जाता है, उसी प्रकार राज्य सरकार में वो किसके पास जाता है? राज्यपाल के पास जाता है। जब वो राज्यपाल के पास जाता है तो राज्यपाल क्या करता है, उस पर अपने हस्ताक्षर करता है और वो क्या बन जाता है, एक नियम बन जाता है, एक कानून बन जाता है। लेकिन एक बात बताओ, राज्यपाल उसको राष्ट्रपति के पास भेज सकता है कि नहीं भेज सकता है? भेज सकता है। राज्यपाल उस पर अपने हस्ताक्षर देने से मना कर सकता है, कर सकता है। ये जो राज्यपाल है, ये राज्यपाल किसके द्वारा बनाया जाता है? राज्यपाल को केंद्र सरकार बना के भेजती है, केंद्र सरकार उसको चुन के भेजती है। अगर राज्यपाल केंद्र सरकार का सदस्य है, केंद्र सरकार का मेंबर है, तो आप एक बात बताओ कि उस राज्य की जो शक्तियां हैं वो इनडायरेक्टली, इनडायरेक्टली अप्रत्यक्ष रूप से केंद्र सरकार के पास आ गई कि नहीं आ गई? मेरी बात समझ आई? मेरी बात समझ में आई कि नहीं? हाँ, बिल्कुल। शिक्षा, रक्षा पर, विदेशी मामलों पर, मुद्रा पर, रेलवे पर, इन पर केंद्र सरकार सूची बनाती है। बट मेरे को ये बताओ, इसी तरह अगर मैं एक एग्जांपल दूं आपको जुडिशरी का, न्यायपालिका। भारत में न्यायपालिका जो है वो सबसे ऊपर कौन बैठा है? हाई कोर्ट बैठा है। फिर उसके नीचे क्या है? हाई, सबसे ऊंचे सुप्रीम कोर्ट है, फिर हाई कोर्ट है, फिर सेशन कोर्ट है। यह नियम हर राज्य में चलता है कि नहीं चलता है? क्या सभी राज्यों के लिए अलग-अलग सुप्रीम कोर्ट है? नहीं है ना सुप्रीम कोर्ट। हरियाणा का एक आदमी है जो चंडीगढ़ हाई कोर्ट में कुछ मुकदमा है, एक आदमी है उत्तर प्रदेश का, उसका लखनऊ हाई कोर्ट में कोई, इलाहाबाद हाई कोर्ट में कोई मुकदमा है। उसके बाद वो सारा पहुंचेगा कहां पे? दिल्ली पहुंचेगा कि नहीं पहुंचेगा? समझे मेरी बात को? समझे मेरी बात को? तो हम क्या कहेंगे, हम क्या कहेंगे कि इन सभी चीजों को देखते हुए आप ये कैसे कह सकते हो कि भारत में संघीय सरकार है? अगर भारत में संघीय सरकार होती तो ये इस प्रकार की चीजें थोड़ी होती। तो आप कहोगे सर बिल्कुल सही बात है। तो भारत की जो सरकार है वो क्या है? क्वाजी फेडरलिज्म बोलते हैं इसको, क्वाजी फेडरलिज्म। क्वाजी फेडरलिज्म का मतलब क्या हो गया कि अर्ध संघीय सरकार है। ठीक है, कुछ चीजें हैं, कुछ चीजें हैं जो संघीय सरकार बनाती हैं, कुछ चीजें हैं जो संघीय सरकार नहीं बनाती हैं। लेकिन हम क्या बोलते हैं भारत को? हम ये बोलते हैं कि भारत में क्या है? फेडरलिज्म है, भारत में संघीय सरकार है। मेरी बात समझ आई? इंडिपेंडेंट जुडिशरी है, फंडामेंटल राइट्स हैं। तो क्या कहता है कि which Among the following is not a basic structure, कि कौन सा बेसिक स्ट्रक्चर नहीं है, तो आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा D. D will be the correct answer of this question. D इस सवाल का राइट आंसर हो जाएगा। मेरी बात समझ आई? हेलो, मैं तो क्लास में था। 54 है, 57 है। हाँ भाई समझ आ गई मेरी बात? बताओ एक बार, इज इट क्लियर और नॉट? अरे ये चीज समझ आई या नहीं आई बताओ एक बार मेरे को। क्लियर हुई? तो सवाल का जो आंसर होगा वो सवाल का आंसर क्या हो जाएगा? D will be the correct answer of this question, कि संविधान के किसी भी भाग में संशोधन करने का संसद का निर्विवाद अधिकार, कि the unquestioned right of the parliament to amend any part. ऐसा थोड़ी है कि पार्लियामेंट जो मन आएगा वो चेंज कर देगी, ऐसा थोड़ी है कि पार्लियामेंट का जो मन आएगा वो चेंज कर देगी, ऐसे पार्लियामेंट चेंज नहीं कर सकती। मेरी बात समझ आई कि नहीं आई? गुड आफ्टरनून जोनाली। ठीक है भाई, क्या होता है, सरकार के तीन अंग होते हैं, एक होता है एग्जीक्यूटिव, एक होता है जुडिशियरी और एक होता है लेजिस्लेटिव। तो एग्जीक्यूटिव, जुडिशियरी और लेजिस्लेटिव, ये तीनों क्या होते हैं, एक दूसरे के चेक एंड बैलेंस होते हैं। चेक एंड बैलेंस का मतलब क्या होता है कि एक दूसरे पर ये नजर बनाए रखते हैं, कि एक दूसरे का देखते हैं कि उसने कोई काम किया वो सही किया कि नहीं किया, तो दूसरे के पास उसको ठीक करवाने की शक्तियां हैं। ठीक है, मेरी बात समझ गए कि नहीं समझ गए? भारत की जो संविधान है, भारत की जो संसद है, वो संसद कुछ भी कर सकती है। हम ये कहते हैं कि भारत की संसद क्या कर सकती है? भारत की संसद कुछ भी कर सकती है, केवल नर को मादा नहीं बना सकती और मादा को नर नहीं बना सकती, ये कहावत भी है। ठीक है, तो ये क्या है, ये, ये D will be the correct answer of this question. चलो नेक्स्ट पे चलते हैं, नेक्स्ट बताओ, नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर दो अब, बताइए क्या आएगा। ये कहता है poles will not experience about 6 months day, कि जो ध्रुव हैं, जो ध्रुव हैं वहां पर 6 महीने का दिन, यदि पृथ्वी में यह सुविधा नहीं होती तो ध्रुवों पर लगभग 6 महीने दिन और 6 महीने रात नहीं होती। ठीक है, कि पृथ्वी का जो ध्रुव है वहां पे 6 महीने का दिन और 6 महीने की रात नहीं होती। अगर पृथ्वी में क्या सुविधा नहीं होती तो क्या नहीं होता पृथ्वी में, क्या नहीं होता तो बताओ, चलो रिप्लाई करो।
क्या नहीं होता तो पृथ्वी में छह महीने का दिन और छह महीने की रात नहीं होती। देखो, poles will not experience about six months day and six month night, ठीक है। बेसिकली क्या होता है कि आपने आपकी किताबों में एक डायग्राम देखा होगा, यहां सन है, यहां अर्थ टिल्टेड है, यहां अर्थ टिल्टेड है, यहां टिल्टेड है और यहां टिल्टेड है, देखा होगा ना, ठीक है। अब अगर आप स्टेट पीसीएस की तैयारी करते हैं या आप यूपीएससी की तैयारी करते हैं तो मैं ये पूरा एग्जाम्पल आपको समझाता ये क्या होता है, ठीक है। At this point of time मैं सिर्फ आपको दो बातें बताऊंगा कि जब सन की पोजीशन यहां होती है तो सन डायरेक्टली ओवरहेड होता है, डायरेक्टली सर के ऊपर होता है, किस पे? कर्क रेखा पे। देखा होगा ना ज्योग्राफी की किताब में एक ऐसा फिगर बना हुआ जरूर देखा होगा तुमने। जब सन यहां होता है तो सन की पोजीशन यहां होती है, तो यह सीधा कहां पे होता है? मकर रेखा पे। और जब सूर्य की पोजीशन यहां होती है तो क्योंकि सन स्टैटिक है, मेरी बात को समझना, सूर्य की स्थिति है वो फिक्स है और पृथ्वी उसके चारों तरफ क्या करती है? घूमती हुई चलती है, घूमती रहती है, पृथ्वी उसके चारों तरफ घूमती रहती है, जो अपना एक रिवॉल्यूशन तीन सौ पैंसठ दिन पांच घंटे अड़तालीस मिनट और छियालीस सेकंड में पूरा करती है। लेकिन हम उसको क्या मान लेते हैं? हम उसको मान लेते हैं कि कितने दिन हो गए, तीन सौ पैंसठ दिन हो गए और छह घंटे मान लेते हैं। तो छह घंटे मानने से क्या होता है, ऑन एन एवरेज सिक्स आवर्स हम सपोज कर लेते हैं। तो यहां पर जब कर्क रेखा पर सूर्य की स्थिति होती है तो वह उत्तरी गोलार्ध में सबसे बड़ा दिन होता है, जो कहा कब होता है? इक्कीस जून को होता है। जब सूर्य की स्थिति मकर रेखा पर होती है तो मकर रेखा पर होती है तो वो दिन बाईस दिसंबर को होता है, ठीक है, जिस दिन साल का सबसे छोटा दिन होता है। और जब पृथ्वी इक्विनॉक्स होती है, इक्विनॉक्स का मतलब, इक्वी का मतलब इक्वल और इक्वल का मतलब बराबर, तो पृथ्वी पर बराबर दिन और बराबर रात होते हैं। तो पृथ्वी पर बराबर दिन और बराबर रात कब होते हैं? इक्कीस मार्च को और तेईस सितंबर को, तेईस सितंबर, लगभग इक्कीस बाईस मार्च या तेईस सितंबर। तो उस दिन क्या होता है, पूरी पृथ्वी पे बराबर दिन और बराबर रात होती हैं, ठीक है। तो इसलिए हम ये कह सकते हैं, हम ये कह सकते हैं कि जो पृथ्वी का ये टिल्ट है, पृथ्वी का ये जो झुकाव है, पृथ्वी का ये जो अक्ष है, अगर ये अक्ष नहीं होता तो आप एक बात बताओ, ऐसे होती पृथ्वी। तो जब पृथ्वी ऐसे होती तो जब सूर्य यहां होता, यहां होती, तो इस पूरे क्षेत्र में लाइट नहीं जाती ना, इस पूरे क्षेत्र में लाइट नहीं जाती। जब यहां ऐसे होती तो इस एरिया में लाइट नहीं जाती। एक टर्म होती है ज्योग्राफी में सर्कल ऑफ इल्यूमिनेशन, जिसको बोलते हैं प्रदीप्ति वृत्त, ठीक है। मैं बताऊंगा नहीं आपको क्योंकि आपको उसको समझाने के लिए बहुत टाइम चाहिए, और वो आपको बस इतना जान लो कि जो सर्कल ऑफ इल्यूमिनेशन होता है, जो प्रदीप्ति वृत्त होता है, उसकी वजह से किसी भी स्थान पर यह निर्भर करता है कि कितनी लाइट आ रही है, दैट्स इट, ठीक है। तो यहां पर जो मेन रीजन है वो क्या है, एक्सियल टिल्ट, अक्षीय झुकाव। अगर ये झुकाव नहीं होता, तुम समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे हो, ये झुकाव है तभी तो यहां पे दिन और यहां पे पूरे की पूरी क्या हो जाएगी, रात हो जाएगी, यहां पे पूरी रात हो जाएगी। मेरी बात समझे कि नहीं समझे? राम राम गिल, क्लियर हुई बात? के लिए कोई बात नहीं शिक्षा, आपके टीचर, जो टीचर कोई भी होता है, टीचर सभी अच्छे तरीके से समझाने की कोशिश करते हैं। हर अध्यापक चाहता है कि मैं अपने आप को बेहतर बनाऊं और मैं अपने जो स्टूडेंट हैं उनको ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें समझा पाऊं। वो एक अलग कंसेप्ट है कि आप समझ नहीं पाते हैं या कुछ बहुत से फैक्टर होते हैं, मैं नहीं बताऊं, कहना चाहूँगा कुछ भी, ठीक है, दैट्स ए डिफरेंट इशू। तो I think, ठीक है, क्लियर होगी बात मेरी, तो समझ आ गई बात। और पृथ्वी पर जीवन संभव होना, पृथ्वी पर अगर आपसे कोई ये कहता है कि life is possible on the earth, the main reason behind this is, तो वो क्या है, वो भी पृथ्वी का झुकाव ही है। अगर पृथ्वी का झुकाव ऐसे नहीं होता तो अर्थ पर लाइफ पॉसिबल नहीं होती। And A will be the correct answer of this question. Is it right, is it okay, am I fine? ठीक है, बताओ मेरे को, क्लियर होगी बात, कर लोगे आराम से? चले नेक्स्ट क्वेश्चन पे। यार एक बार ना रिप्लाई कर दो, ठीक है, एक छोटी सी रिक्वेस्ट है। देखो मैं बार बार ना बोल बोल के थक जाता हूं और आप लोग जब रिप्लाई नहीं करते हो तो this is not fair, this is not good, ये चीज़ ठीक है नहीं। बाकी तो तुम्हारी इच्छा है, तुम्हारी मर्जी है, तुम्हारा मन है कि तुम करो या ना करो, बट ये बताओ मेरे को कि ये चीज़ ठीक नहीं है। चले नेक्स्ट पे, चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं। अर्थ लट्टू की तरह है वो अंजलि, एक अलग कंसेप्ट है, ठीक है। चलिए भाई, क्या आएगा आंसर इसका बताओ कि which one of the following is the largest Lok Sabha constituency, कि निम्नलिखित में से कौन सा सबसे बड़ा क्षेत्रफल के अनुसार लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र है, ठीक है। देखो ये जो लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र की बात करता है तो लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र सबसे बड़ा कौन सा है, ठीक है, आपने बता दिया लद्दाख है, ठीक है, लद्दाख है, ठीक है।
बी लद्दाख है, ठीक है। तो बता ही दिया, इसमें कुछ समझाने का है नहीं। आ, एक बार एक काम कर लेना, आई थिंक एक सौ तिहत्तर दो सौ छत्तीस स्क्वायर किलोमीटर एरिया है इसका। मैं एग्जैक्ट याद नहीं कर पा रहा हूं, मैं पुष्टि नहीं करता इस डेटा की, बट मेरे को ध्यान आ रहा है समथिंग लाइक दिस, इतना जो क्षेत्रफल है वो इतना क्षेत्रफल है इसका। तो बी विल, हाँ है एरिया लद्दाख है, इट्स श्योर, इसमें कोई डाउट वाली बात नहीं है। बट एक बार एक काम कर लेना, इसका एरिया तुम चेक कर लेना अपने लेवल पे, ठीक है। ये होमवर्क देता हूं मैं तुम्हें, ठीक है, कि इसका कितना क्षेत्रफल है, कितने वर्ग किलोमीटर इसका क्षेत्रफल है, ये आप लोग कर लेना। तो बी क्या हो जाएगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा, लद्दाख इसका राइट आंसर हो जाएगा, लद्दाख इसका सही जवाब हो जाएगा। क्लियर होगी बात? चले नेक्स्ट पे, ठीक है। हाँ, Ladakh will be the right answer. Okay, चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं। चलो बताओ इसका आंसर क्या आएगा। एक सौ छियासठ छह सौ अठानवे है, ठीक है, ओके ओके। तो एक सौ छियासठ एक सौ छिहत्तर मेरे को हो सकता है मैं स्किप हो गया हूं माइंड से, ठीक है, चेक कर लेना आप लोग, ठीक है, जो भी है। चलो बताओ इसका आंसर क्या आएगा। ये कहता है आपसे कि the basic source, the basic source of all minerals on the earth, कि पृथ्वी पे जितने भी मिनरल हैं, पृथ्वी पे जितने भी खनिज हैं, उन सभी का मूल स्रोत क्या है। देखो आप एक बात बताओ कि महासागर बेसिक मंथन, ये तो मेरे को ठीक लगता नहीं है। चलो एक बार तुम बताओ, तुम बताओ इसका आंसर बताओ जोनाली। कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, तुम बताओ इसका आंसर बताओ। कोई नहीं, इतना, इतना बहस मत करो, इतना डिस्कशन मत करो, इतना डिस्कशन मत करो, कोई बात नहीं, तुम बताओ इसका आंसर बताओ कि सवाल का जो उत्तर होगा वो क्या होगा। नहीं आता, चलो कोई नहीं, देखो अब सुनो तो मेरी बात, ठीक है, हाँ ऐसे बता दिया करो, नहीं आता। देखो क्या होता है, कि पृथ्वी पर सभी खनिजों का मूल स्रोत क्या है? तो आप एक बात बताओ, एस्टेरॉइड क्या होते हैं? क्षुद्र ग्रह होते हैं। कहां मिलते हैं? मार्स यानी कि मंगल और जुपिटर यानी कि बृहस्पति। जुपिटर और बृहस्पति का जो कक्ष है उसके बीच में घूमते हैं ये। These, this is a belt. ये क्या होती है? एक पूरी पेटी होती है, एक पूरी बेल्ट होती है। क्षुद्र ग्रह वो होते हैं जो टूट जाते हैं ग्रह बनने से पहले, कि ग्रह बनने वाले थे, प्रोसेस में थे, बन रहे थे, लेकिन बनने से पहले टूट गए, एक्सप्लोड हो गए, कोई कारण रहा होगा, ठीक है। और 200, 200, 300, 300 किलोमीटर के बड़े-बड़े पत्थर होते हैं, बड़े-बड़े रॉक्स होते हैं, ठीक है। घूमते कहाँ हैं? मंगल और बृहस्पति की कक्ष में, मंगल और बृहस्पति के कक्ष के बीच में, ठीक है। उल्कापिंड मीटरॉइड्स क्या होते हैं? रॉक और डस्ट पार्टिकल्स होते हैं जो आते हैं अर्थ की तरफ, ठीक है। तो ये तो डी तो नहीं होता, ऐसा तो नहीं है, ये तो अर्थ पे पहुंचते ही नहीं है कि पृथ्वी पे आएंगे और पृथ्वी पे खनिज लेके आएंगे। दूसरा है मैग्मा। मैग्मा क्या होता है? इंटीरियर ऑफ द अर्थ होता है, ठीक है। ये मैग्मा क्या करता है कि मैग्मा, मैग्मा की वजह से ही, मैग्मा जब पृथ्वी के बाहर निकलता है, अर्थ के सरफेस से बाहर आता है, तो मैग्मा बाहर आने से जब मैग्मा ठंडा होता है तो रॉक्स बनाता है, चट्टाने बनाता है, ठीक है। हाँ बिल्कुल, heavy chunks of the matter होते हैं ये, ठीक है। तो देखो मैग्मा क्या होता है कि मैं आपसे एक बात बताना चाहूं कि ये पृथ्वी का सरफेस है, सतह है। पृथ्वी की सतह के नीचे जो मैग्मा है, अगर वो मैग्मा केवल यहीं पर रह गया, अगर वो मैग्मा केवल यहीं पर रह गया तो इनसाइड रह गया तो उसको क्या कह देते हैं? मैग्मा कह देते हैं। और अगर ये अर्थ के सरफेस को पंचर करके बाहर आ गया, अर्थ के सरफेस को पंचर करके बाहर आ गया और यहां पहुंच गया, तो इसको क्या कह देंगे? तो इसको कह देंगे लावा। आप याद रखना इस बात को, मैग्मा और लावा में क्या फर्क होता है? तो मैग्मा वो होता है जो अर्थ के सरफेस के नीचे रह जाता है, लावा वो होता है जो अर्थ के सरफेस के ऊपर आता है, पृथ्वी की सतह से ऊपर आ जाता है, उसको क्या कहते हैं? लावा कहते हैं। ये मैग्मा और लावा होता है जब ये ठंडा होता है, ऐसा नहीं है यहीं बाहर आके ही ठंडा होगा, ये पृथ्वी की सतह के नीचे भी ठंडा हो जाता है, ठीक है। तो अगर ये ठंडा होगा तो ठंडा होने से क्या बनेंगी? रॉक्स बनेंगी। रॉक्स मतलब, मतलब चट्टाने बनेंगी। और जो रॉक्स होती हैं, जो चट्टाने होती हैं, वो क्या होता है? मिनरल्स जो होते हैं, खनिज जो होते हैं, वो जो चट्टाने होती हैं वो खनिजों का संग्रह होता है। Rocks are the aggregate of the minerals, ठीक है। तो रॉक्स क्या होती हैं? खनिजों, खनि, अ, रो-, अ, अ, चट्टाने क्या होती हैं? Rocks are the aggregate of the minerals. Minerals यहीं से मिलते हैं हमें। और हमारा जो आंसर हो जाएगा वो आंसर क्या हो जाएगा? मैग्मा हो जाएगा। मैग्मा क्यों है आंसर, वो समझ में आया कि नहीं आया तुम्हें? ठीक है, देखो ये शिक्षा ये ना एक बेवकूफ भरी डेफिनेशन है कि वो ज्यादा गर्म होता है, वो ठंडा कम गर्म होता है, ठीक है, ये, ये कोई वो नहीं होती, बातें नहीं होती, ठीक है। बेसिक जो डिफरेंस है वो क्या है कि अगर लावा था तो लावा तब कहा गया जब वो बाहर आया, मैग्मा तब कहा गया जब वो अर्थ के अंदर रहा, ठीक है। क्लियर होगी बात? अगर अर्थ वोल्कनो आ रहा है कोई, तो वोल्कनो आ रहा है तो यहां पे अगर उसका जो उससे जो बाहर निकलने वाला पदार्थ है, जो मटेरियल है, वो अर्थ के सरफेस के नीचे रह गया तो उसको नाम देंगे मैग्मा का। और अगर वो पृथ्वी की सतह को पंचर करके बाहर आ गया तो बाहर आ गया तो क्या कहलाएगा? लावा कहलाएगा, ठीक है। समझ आ गई बात मेरी? बताओ, is it clear और not? Move करें नेक्स्ट क्वेश्चन पे। चलिए बताओ भाई एक बार सभी लोग रिप्लाई करो। चलो नेक्स्ट पे चलते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे देखो, बताओ क्या आएगा आंसर इसका। अरे नहीं, वो कहने का अर्थ नहीं है मेरा, मैं तो वैसे बता रहा हूं आपको, ठीक है। चलो रिप्लाई करो, इसका आंसर क्या आएगा। ये कहता है which one among the following is not a fundamental right under the constitution of the India, कि भारत के संविधान के अंतर्गत, ठीक है जी, भारत के संविधान के अंतर्गत निम्नलिखित में से कौन सा तहत मौलिक अधिकार नहीं है। मौलिक अधिकार क्या होते हैं? मौलिक अधिकार क्या होते हैं? फंडामेंटल राइट क्या होते हैं? फंडामेंटल राइट आपके आर्टिकल 12 से और 35 तक है, ठीक है, जो कहां पे दिए गए हैं? पार्ट थर्ड, जो संविधान का भाग 3 है, संविधान का जो भाग 3 है, संविधान के भाग 3 में अनुच्छेद 12 से 35 तक किसका जिक्र है? फंडामेंटल राइट्स का जिक्र है, मौलिक अधिकारों का जिक्र है। मौलिक अधिकार बेसिकली क्या है? मौलिक अधिकार वो हैं जो स-, स-, भारत का संविधान प्रदान करता है भारत के नागरिकों को। ये बात समझना, ध्यान से सुनना मेरी बात 2 मिनट, कि मौलिक अधिकार वो होते हैं जो भारत का संविधान भारत के नागरिकों को प्रदान करता है कि ये अधिकार आपका है। अगर आपका कोई फंडामेंटल राइट जो है वो वॉयलेट होता है, आपके किसी मौलिक अधिकार का हनन होता है, तो मौलिक अधिकार का हनन होने पर आप सीधे सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं। अदरवाइज अगर आपके साथ कुछ हो जाता है तो जो जुडिशियरी है वो ऐसा नहीं है कि आप सीधे सुप्रीम कोर्ट चले जाएंगे, आप सेशन कोर्ट जाएंगे, आप हाई कोर्ट जाएंगे, आप सुप्रीम कोर्ट जाएंगे। बट अगर आपका फंडामेंटल राइट कोई हनन होता है, मौलिक अधिकार वॉयलेट होता है, तो आप डायरेक्ट हाई कोर्ट भी जा सकते हैं और आप डायरेक्ट सुप्रीम कोर्ट भी जा सकते हैं। और सुप्रीम कोर्ट क्या होता है, इसका गार्जियन होता है, ठीक है, कि मैं इसका इसको एप्लीकेबल करवाने की जिम्मेदारी मेरी है। दो चीजें होती हैं, एक शब्द तुमने सुना होगा DPSP, directive principles of the state policy, राज्य के नीति निदेशक तत्व। जो डीपीएसपी होती है उसको आप इन्फोर्सेबल नहीं करवा सकते। आप ये नहीं कह सकते कि सर ये डीपीएसपी में लिखा हुआ था। डीपीएसपी वो चीजें हैं कि हमारा राज्य ऐसा होना चाहिए, ठीक है। गांधी जी का भी सपना था ना कि भारत जो है वो क्या होना चाहिए, राम राज्य होना चाहिए। तो डीपीएसपी में हम ये कहते हैं कि हमारा जो राज्य है, हमारा जो शासन है, वो हमारा शासन इस प्रकार से चलना चाहिए, इस प्रकार से होना चाहिए। नमस्ते दीपू, क्या हाल चाल है भाई? लेकिन फंडामेंटल राइट्स क्या हैं, डीपीएसपी को आप सुप्रीम कोर्ट जाके इन्फोर्सेबल नहीं करवा सकते। आप ये नहीं कह सकते कि मेरी ये डीपीएसपी आप अप्लाई करके दो, फंडामेंटल राइट को आप अप्लाई करवा सकते हो और आप डायरेक्ट सुप्रीम कोर्ट जा सकते हो, डायरेक्ट हाई कोर्ट भी जा सकते हो, ठीक है। तो राइट टू इक्वलिटी, समानता का अधिकार, तो मौलिक अधिकारों में लिखा गया है कि किसी भी व्यक्ति के साथ धर्म, जाति, लिंग के आधार पर, ठीक है, कास्ट के आधार पर, धर्म के आधार पर, जाति के आधार पर, लिंग के आधार पर कोई भी भेदभाव नहीं किया जाएगा। अब एक बात बताऊं तुम्हें, यहां पे एक बात बताऊं तुम्हें, राइट टू इक्वलिटी में कि भारत के मौलिक अधिकार ये कहते हैं, ठीक है, वैसे तो ये बात मैं स्टेट पीसीएस की क्लास होती है या वहां यूपीएससी क्लास होती है वहां बताता हूं, बट मैं आपसे पूछना चाहूंगा कि फिर एक बात बताओ कि जो रिजर्वेशन दी जाती है उसमें ये कहते हैं कि जो जनरल कैटेगरी है उस जनरल कैटेगरी के लिए आपकी उम्र बत्तीस वर्ष होनी चाहिए मान लो, और ओबीसी है उसके लिए पैंतीस वर्ष होनी चाहिए। जब कट ऑफ आती है तो जनरल कैटेगरी की कट ऑफ मान लो पचास नंबर आई है, तो ओबीसी की कट, कट ऑफ अड़तालीस नंबर आई है, और एससी एसटी की कट ऑफ मान लो पैंतालीस नंबर आई है, तो राइट टू इक्वलिटी कहाँ हुआ? राइट टू इक्वलिटी कहाँ हुआ बताओ? फिर आप सुप्रीम कोर्ट क्यों नहीं जाते? That's okay Anjali, मैं जो पूछना चाह रहा हूं आप उस चीज पे ध्यान दो कि फिर आप सुप्रीम कोर्ट क्यों नहीं जाते? जाया करो सुप्रीम कोर्ट कि सर आप तो कह रहे थे कि मौलिक अधिकार है, कि राइट टू इक्वलिटी है, कि सबको बराबर अधिकार मिलेगा, किसी भी व्यक्ति को जाति के आधार पर कोई भेदभाव नहीं किया जाएगा, लेकिन यहां तो जाति के आधार पर भेदभाव हो रहा है। बताओ, बताओ क्या, क्यों नहीं, क्यों होता है ऐसा फिर? ठीक है, इसका मतलब देश गलत कर रहा है फिर, इसका मतलब तो ये हो गया ना कि फिर तो देश गलत कर रहा है, ऐसा है क्या? चलो भाई एक तरफ तो आप राइट टू इक्वालिटी कह रहे हो, समानता का अधिकार है, दूसरी तरफ आप कह रहे हो कि समानता का अधिकार नहीं है। कहां है समानता का अधिकार? ठीक है, चलो कोई नहीं, मैं ज्यादा डिटेल छोड़ो तुम। राइट टू फ्रीडम, स्वतंत्रता का अधिकार है। राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉइटेशन, शोषण के विरुद्ध अधिकार है, ठीक है, कि आपका कोई शोषण नहीं कर सकता, ठीक है। राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉइटेशन, चौदह वर्ष से कम आयु के बच्चे हैं उनसे काम नहीं करवा सकते किसी भी फैक्ट्री वगैरह में, ठीक है। वो जो है वो सारे के सारे क्या हैं, फंडामेंटल राइट्स हैं। लेकिन राइट टू सिटीजनशिप जो है ना, नागरिकता का अधिकार है, ये फंडामेंटल राइट नहीं है, ठीक है। ये फंडामेंटल सिटीजनशिप अलग से लिखी हुई है, सिटीजनशिप अलग से लिखी हुई है कि सिटीजनशिप के लिए, नागरिकता के लिए किन किन लोगों को हम नागरिकता प्रदान करेंगे, किन किन को नागरिकता प्रदान नहीं करेंगे, और किन लोगों को किस कंडीशन में नागरिकता प्रदान की जाएगी और किन लोगों की किन कंडीशंस में नागरिकता छीन ली जाएगी, ठीक है। तो राइट टू सिटीजनशिप जो है, जो सी होगा वो इस सवाल का क्या होगा, राइट आंसर होगा कि right to citizenship is not a fundamental right, ये एक मौलिक अधिकार नहीं है, ठीक है। क्लियर होगी बात? अगर बात क्लियर हो गई तो मेरे को एक घंटा हो गया बोलते बोलते, ठीक है, तो मैं तुम्हारी तरफ से भी कुछ जवाब चाहता हूं, लेकिन तुम लोग मजाल कोई जवाब मेरे को दे दो, ठीक है। तो इसलिए जितने भी लोग हैं वो एक बार सबसे पहले तो मुझे रिप्लाई करके बताओ, जो जो लोग उपस्थित हैं वो बताओ भाई। अरे अंजलि, इसके लिए बहुत अलग कंसेप्ट है, ठीक है। जितने लोग अवेलेबल हैं वो एक बार रिप्लाई करके बताओ सभी, फिर इस क्लास को आगे बढ़ाते हैं, आगे लेके चलते हैं। चलिए करिए रिप्लाई सभी लोग। आ गया समझ में? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट देखो, ये बताना है कि which of the following are the hot local winds, कि निम्नलिखित में से कौन सी ऐसी हवाएं हैं जो स्थानीय हवाएं हैं और स्थानीय होने के साथ साथ वो गर्म हवाएं भी हैं, ठीक है। ये एक आधा सवाल जरूर पूछता है, मैंने कई बार तुम्हें बताया है कि विंड्स जो भी हैं, जितनी भी लोकल विंड है, जैसे भारत का उदाहरण लें तो भारत में लू चलती है। कब चलती है लू? मॉनसून से पहले चलती है। कहां चलती है लू? नदन पार्ट में चलती है, भारत के उत्तरी मैदानों में चलती है, ठीक है। पाकिस्तान से चल, पाकिस्तान में चलती है, पंजाब में, हरियाणा में, उत्तर प्रदेश में और बिहार तक चलती है। और लू क्या करती है?
वो लू क्या करती है? <clears throat> हाँ बिल्कुल, नरेंद्र कुमार समझाए और समझना है, ऐसा नहीं हो सकता, बिल्कुल ठीक है। हाँ कितनी अंडी है आवाज, चलो पहले आवाज बता दे कितनी अंडी है शिक्षा, ठीक है। तो जो लू चलती है वो लू क्या करती है कि लगभग इस पर्टिकुलर एरिया का जो टेम्परेचर है उसको 2 से 3 डिग्री क्या कर देती है, बढ़ा देती है। लू क्या कर देती है, 2 से 3 डिग्री इस एरिया के टेम्परेचर को इंक्रीज कर देती है, बढ़ा देती है। तो देखो उसने अगर मान लो भारत की बात करें तो भारत में लोकल विंड कौन सी है, भारत की लोकल विंड है लू, ओके। उसके बाद उसने कहा है कि चिनूक, कि जो चिनूक है ये चिनूक गर्म है या ठंडी हवा है। चिनूक बेसिकली कहां चलती है, ऑस्ट्रेलिया में चलती है ना, सॉरी अमेरिका में चलती है। रॉकीज माउंटेन जो है, जो रॉकीज पर, रॉकीज पर्वत श्रृंखला है वहां पे चलती है। और चिनूक को क्या कहा जाता है, Chinook is also known as snow eater. तो स्नो ईटर का मतलब, स्नो का मतलब हो गया बर्फ और ईटर का मतलब हो गया खाने वाला। इसका अर्थ ये नहीं है कि बर्फ को खा जाती है। ये क्या करती है कि जो रॉकीज, ईस्टर्न रॉकीज हैं, रॉकीज पर्वतों की जो पूर्वी साइड है, गुड आफ्टरनून आशा, रॉकीज पर्वतों की जो पूर्वी साइड है वहां पर जो वेजिटेशन होती है, वहां पर जो वेजिटेशन होती है, वहां पर जो घास होती है, तो उस घास में जो बर्फ गिर गिरती है तो उस बर्फ को पिघला देती है। तो वो जो, क्योंकि अगर बर्फ गिरेगी तो आप एक बात बताओ, वहां पे वेजिटेशन को रोक देगी, ठीक है। तो इसलिए ये, ये हवा क्या करती है, उसको पिघला देती है, ठीक, ठीक है, ओके। दूसरा है हरमट्टम। हरमट्टम जो है इसको कहा जाता है डॉक्टर विंड। तो डॉक्टर विंड का मतलब कोई अनपढ़ता मत दिखाना, अनपढ़ता इन द सेंस कि ये मत सोचना कि डॉक्टर विंड है तो डॉक्टर विंड का मतलब ये हो गया कि ये बीमारियों को ठीक करती होगी, ठीक है। 4-5 दिन पहले एक शॉर्ट्स देख रहा था मैं, तो उसमें एक महान अध्यापक थे और वो बहुत बड़े अध्यापक थे, उन्होंने बता रखा कि हरमट्टम जो है इसको डॉक्टर विंड कहा जाता है और इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये बीमारियों को ठीक करती है। ये अफ्रीका में चलती है। अगर तुम देखोगे बेसिकली, अगर तुम अफ्रीका के मैप को देखोगे तो अफ्रीका के मैप को देखोगे तो अफ्रीका में तुम्हें चलती हुई दिखाई देगी। और ये जो विंड चलती हैं, ये जो विंड चलती हैं, ये बेसिकली आपका कौन सा पार्ट है अफ्रीका का, ये अफ्रीका में इन एरियाज से चलती है, यहां से, ठीक है। और यहां आपको पता है कि जो अफ्रीका है उस अफ्रीका में तीनों लाइनें क्रॉस होती हैं, केवल और केवल एकमात्र एस अफ्रीका एक ऐसा महाद्वीप है जिस महाद्वीप में कर्क रेखा भी पास होती है, भूमध्य रेखा भी पास होती है और मकर रेखा भी पास होती है। तो जब ये इक्वेटोरियल एरियाज में आती है, जब ये इन एरियाज में पहुंचती है, तो एक ऑब्वियस सी बात है इन एरियाज में गर्मी होगी, वो अच्छी खासी गर्मी होगी, गर्मी होगी, बारिश होती होगी, मौसम जो होगा वो ह्यूमिड होगा, ठीक है। अगर वहां पे ह्यूमिड मौसम होगा, बरसात होती होगी, तो आप एक बात बताओ मेरे को कि ये जो हवाएं चलती हैं ये गर्म हवाएं होती हैं, और गर्म हवाएं होने के कारण गर्म हवाएं होने के कारण ये क्या करती है, यहां जो लोग रहते हैं, यहां जो लोग रहते हैं उन लोगों को रिलीफ प्रोवाइड करवाती है। ठीक है भाई, आप एक प्रैक्टिकल बात सोच के चलो ना, आप लोग किसी ऐसे एरिया में रह रहे हो जहां पे बारिश हो रही है, एकदम हुमस भरा मौसम है और थोड़ी सी हवा आ गई, गर्म हवा आ गई, तो हवा आने से शरीर को रिलीफ महसूस होगा कि नहीं होगा? आप कहोगे सर होगा। तो यहां पर रिलीफ महसूस होगा, तो इसलिए ये क्या कहलाती है, डॉक्टर विंड कहलाती है। ठीक है, क्लियर होगी बात। इसका बीमारी से कोई लेना देना है नहीं। और जो फसलें होती हैं इस एरिया में, जो फसलें, गल्फ ऑफ गिनी का एरिया है ये, ये जो एरिया है ये गिनी की खाड़ी का एरिया है। और आपको पता होना चाहिए कि मानसून जो आता है, मानसून, मानसून केवल और केवल भारत में नहीं आता है, मानसून दक्षिणी अमेरिका में भी आता है, ऑस्ट्रेलिया में भी आता है, अफ्रीका में भी आता है, एशिया में भी आता है। तो मानसून हमेशा ईस्टर्न कोस्ट पे आता है, पूर्वी तट पे आता है। केवल और केवल दो जगहें ऐसी हैं जहां मानसून पूर्वी तट पे, पश्चिमी तट पे आता है। एक तो भारत के पश्चिमी तट पे आता है, तुम्हें पता है ना भारत का पश्चिमी तट, जो वेस्टर्न घाट का एरिया है वो भारत का पश्चिमी तट है, वहां आके मानसून टकराता है। और दूसरा मानसून कहां के टकराता है, दूसरा मानसून आके टकराता है किस पे, आपका गल्फ ऑफ गिनी पे। तो गल्फ ऑफ गिनी भी क्या है, वेस्टर्न एरिया है। मेरी बात समझ आ गई? इज इट ओके, क्लियर है? हाँ भाई बताओ मेरे को, समझ आ गई कि नहीं आ गई ये बात? तो ये दोनों क्या हो गए, ठीक हो गए, दोनों गर्म है। उसके बाद कहता है नॉर्वेस्टर, तो जो नॉर्वेस्टर है ये न्यूजीलैंड में चलती है बेसिकली, ठीक है, ये भी वार्म विंड है, गर्म हवाएं हैं। बोरा जो है, बोरा कोल्ड विंड है। बोरा विंड जो है, बोरा विंड क्या है, बोरा कोल्ड विंड है। और बोरा कोल्ड विंड होने के कारण आप ये कह सकते हैं कि बोरा जो है अगर वो कोल्ड विंड है तो बोरा कोल्ड विंड है तो बोरा आंसर नहीं होगा, ठीक है। तो सवाल का आंसर क्या होगा बताओ। हाँ भाई रिप्लाई करो, अरे रिप्लाई करो सभी लोग यार। एक ना तुम लोग रिप्लाई नहीं करते हो ना तो बड़ा दुख दर्द होता है मुझे, ठीक है। तो रिप्लाई कर दिया करो एक बार, ठीक है। बताओ क्या आएगा आंसर इसका। थैंक यू सर, मैं तो जाऊं, ठीक है। हम तो नहीं कहेंगे, हम तो ये कहेंगे आइए, आप कह रहे हैं जाइए, तो बाकी आपकी इच्छा है, आपकी मर्जी है, देश आजाद है, कोई किसी को रोक थोड़ी सकता है, ठीक है भाई। हाँ ओके, बोरा हंगरी और इटली के एरिया में बिल्कुल कह सकते हो आप, ठीक है, इन एरियाज में चलती है। बोरा कोल्ड है तो एक दो तीन ठीक है, एक दो तीन ठीक है, तो A will be the correct answer. नमस्ते मेघा, ठीक है, समझ आ गई बात सभी को, बताओ एक बार मुझे।
अरे क्लियर हो गया कि नहीं हो गया? चलो नेक्स्ट सवाल पे, नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करें, नेक्स्ट पे मूव करते हैं। तो A will be the correct answer, ठीक है, क्योंकि गर्म हवाएं पूछी है ना, तो गर्म हवाएं ये होगी, ये कोल्ड होगी, ठीक है। मिस्ट्राल एक विंड होती है, मिस्ट्राल भी कोल्ड होती है, ठीक है। चलो नेक्स्ट पे चलते हैं, नेक्स्ट बताओ, बताइए आंसर क्या आएगा इसका। यूपीपीसीएस के प्रीलिम्स में पूछा था ये 2020 में कि what can be the minimum strength of the council of ministers including chief minister in the states. बताओ, रिप्लाई करो। राज्यों में मुख्यमंत्री सहित मंत्री परिषद की न्यूनतम संख्या कितनी हो सकती है? 12 हो सकती है। मेघा का आंसर आया है, बिल्कुल सही बात है। शिक्षा 14 नहीं होगा, 12 होगा। एक्चुअली क्या होता है कि आर्टिकल आई थिंक 164 है, अनुच्छेद 164 है, तो अनुच्छेद 164 ये कहता है कि किसी भी राज्य में जो मंत्री परिषद है, मंत्री परिषद है, जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स है, इंक्लूडिंग चीफ मिनिस्टर, क्योंकि चीफ मिनिस्टर भी मंत्री परिषद का ही क्या होता है, भाग होता है, वो 15% होनी चाहिए, should not exceed then 15%। मतलब अगर 100 लोग हैं किसी विधानसभा में, तो 100 लोग हैं तो आप मंत्री जब बनाओगे तो आप 15 लोगों को मंत्री बना सकते हैं, चीफ मिनिस्टर को शामिल करके। चीफ मिनिस्टर के इंक्लूड होने के बाद आप 15% लोगों को सीएम बनाओगे। हमने कहा ठीक है सर, अब ये और बता दो कि मिनिमम कितने होने चाहिए। ठीक है भाई, हो सकता है किसी राज्य की जो विधानसभा है उसमें 50 सदस्य हैं, तो 50 सदस्य हैं तो वहां पर आपका जो पंद्रह परसेंट है, अगर उसका क्राइटेरिया भी लोगे तो पचास का पंद्रह साढ़े सात हो गया, तो सात लोगों को बनाए, आठ लोगों को बनाए, ठीक है। तो इसलिए आई थिंक 2003 में एक अमेंडमेंट हुआ था, 2003 में, ठीक है, टू, हाँ, 2003 में ही हुआ था। उसके अकॉर्डिंग नाइन्टी फर्स्ट अमेंडमेंट था, इक्यानवेवां संविधान संशोधन, उसके अनुसार मिनिमम जो स्ट्रेंथ होनी चाहिए वो कितनी होनी चाहिए, बारह होनी चाहिए। चाहे किसी विधानसभा में कितने भी सदस्य हों, वहां पर मिनिमम जो स्ट्रेंथ होगी वो मिनिमम स्ट्रेंथ कितनी होगी, बारह होगी। और इस सवाल का राइट आंसर बी होगा, क्योंकि उसने मैक्सिमम नहीं पूछा, उसने मिनिमम पूछा है, उसने ज्यादा से ज्यादा नहीं पूछा, उसको कहते हैं मिनिमम, कम से कम। तो कम से कम पूछा है तो कम से कम हमने बता दिया कि मैक्सिमम कितने हो सकते हैं, पंद्रह परसेंट इंक्लूडिंग चीफ मिनिस्टर, और मिनिमम कितने होते हैं, मिनिमम हो सकते हैं बारह। B will be the correct answer. Okay कर लोगे, इज इट राइट? चले नेक्स्ट क्वेश्चन पे, आ गया ना समझ में? चलो नेक्स्ट पे चलते हैं। बताओ, Bharat, okay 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 okay. देखो ये कहता है कि which of the following region in the world have tropical monsoon type of climate. निम्नलिखित के से किस क्षेत्र में उष्णकटिबंधीय मानसून प्रकार की जलवायु है? ट्रॉपिकल भी हो, ठीक है, देखो टेम्परेट रीजन भी है, टेम्परेट रीजन में भी मानसून आता है। ट्रॉपिकल वो होते हैं जो भूमध्य रेखा के आसपास का क्षेत्र होता है, पच्चीस डिग्री तीस डिग्री तक का नॉर्थ और साउथ में। टेम्परेट वो होते हैं जो उससे ऊपर का क्षेत्र होता है। तो अगर ये ट्रॉपिकल की बात करता है, which one of the following region in the world have tropical monsoon type of climate, किस क्षेत्र में उष्णकटिबंधीय मानसून प्रकार की जलवायु है, तो आपके पास दो ऑप्शन दिए हैं। एक ऑप्शन दिया है उसने म्यांमार, ओके सर। एक ऑप्शन दिया है उसने भारत, ओके सर। एक दिया है वेस्टर्न यूरोप और एक दिया है साउथ अमेरिका, दक्षिण अमेरिका। तो आप एक बात देखो, एक चीज समझो, पहले तो आपको ये पता होना चाहिए मानसून क्या होता है। मानसून जो है ये एक अरबी भाषा का शब्द होता है मौसम।
अरबी भाषा का शब्द है मौसम। उस मौसम से क्या बना है? उस मौसम शब्द से बना है मानसून। मानसून क्या होता है बेसिकली? मानसून होता है, इसको बोलते हैं रिवर्सल विंड सिस्टम। लिख लेना इस चीज को, नोट कर लेना, बहुत ज्ञान की बात बता रहा हूं तुम्हें। इसको बोलते हैं reversal wind system. Reversal wind system का मतलब क्या होता है? हवाओं का बदलना। रिवर्सल विंड सिस्टम का मतलब होता है हवाओं का बदलना। जैसे ये जो एरिया है ये लैंड है, लैंड का मतलब ये भूमि है, ये जो एरिया है ये वाटर है, वाटर का मतलब जल है। तो ये जल कौन सा जल है? ये समुद्रों का जल है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि भूमि थोड़ा बहुत जल है। तो क्या होता है कि देखो एक बात समझना कि जो लैंड होती है ना, जो लैंड होती है, जो भूमि होती है, एक बात याद रखना, पृथ्वी गर्म भी बहुत जल्दी होती है और पृथ्वी ठंडी भी बहुत जल्दी होती है। बात को सुनो, पृथ्वी गर्म भी बहुत जल्दी होती है, पृथ्वी ठंडी भी बहुत जल्दी होती है। अगर पृथ्वी गर्म भी बहुत जल्दी होती है और पृथ्वी ठंडी भी बहुत जल्दी होती है, तो एक चीज सुनो, समझो, जानो क्यों होता है ऐसा। एक टर्म होती है फिजिक्स की, specific heat of capacity. Specific heat of capacity, Hindi में नहीं बता पाऊंगा मैं इसको, फिजिक्स का टर्म है ये, आपको याद करना है, आपको रट्टा मार लेना है, इसको याद कर लेना है, रट लेना है। ये आपका साइंस में भी पूछा जा सकता है कि पृथ्वी की किस प्रॉपर्टी के कारण यह जल्दी गर्म होती है और जल्दी ठंडी होती है। अगर आपने यहां पे सन और, अ, सन को बराबर रखा तो लैंड जल्दी गर्म होगी और वाटर देरी से गर्म होगा। अगर लैंड गर्म जल्दी होगी तो देखो हवाएं जो होंगी वो समुद्र से और भूमि की तरफ चलनी शुरू हो जाएंगी। बात को समझे? अगर ये जल्दी गर्म होगा तो हवाएं इधर चलना शुरू हो जाएंगी। अगर ये देरी से, मतलब क्या हुआ, कहने का अर्थ क्या है, आसान भाषा में समझो। आसान भाषा में ये मतलब है, जो एरिया गर्म होगा, गर्म होने से हवाएं हल्की होंगी, हवाएं हल्की होंगी तो हवाएं ऊपर उठेंगी। जब वो हवाएं ऊपर उठेंगी तो उन हवाओं को फिल करने के लिए दूसरे क्षेत्र से हवाएं आएंगी। अगर भूमि जल्दी गर्म हुई तो भूमि से हवाएं ऊपर उठी, जब भूमि से हवाएं ऊपर उठी तो समुद्र की तरफ से जो हवाएं थी वो भूमि की तरफ आ गई। बात समझ गए कि नहीं समझ गए? जब सन नहीं था, जब मान लो ठंडा मौसम हुआ तो पृथ्वी जल्दी ठंडी होगी, जबकि पानी ठंडा होने में समय लगा रहा है। तो पृथ्वी ठंडी होगी तो पृथ्वी का टेम्परेचर कम हो गया, तो टेम्परेचर कम हो गया तो प्रेशर बढ़ गया। ये बात याद रखना, टेम्परेचर जो होता है वो हमेशा प्रेशर का उल्टा होता है। आप फिजिक्स में पढ़ लोगे, साइंस की जब आपकी क्लास होगी तो वहां भी आप पढ़ लोगे कि जिस स्थान पे टेम्परेचर बढ़ेगा उस स्थान पे प्रेशर घटेगा। तो हवाएं जो होंगी वो हवाएं चलती हैं हमेशा हाई प्रेशर से लो प्रेशर, तो हवाएं हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ आएंगी। मेरी बात समझे कि नहीं समझे? पहले तो मुझे ये बात बताओ रिप्लाई करके कि मेरा ये कंसेप्ट आपको समझ में आया कि नहीं आया।
हाँ भाई रिप्लाई करो एक बार, मेरे को ये बताओ कि मैंने ये जो कंसेप्ट आपको समझाया है, आपको ये कंसेप्ट समझ में आया कि नहीं आया? Just first of all reply for, reply for me for this, about this. समझ आ गया ये कंसेप्ट? अंजलि, मेघा, जोनाली, शिक्षा, आशा, क्लियर है? ठीक है, तो यही कंसेप्ट मानसून का होता है। ठीक है, जनरली क्या होता है, वैसे तो मानसून बहुत गहरा कंसेप्ट है, ठीक है, बट इस पॉइंट पे मैं आपको इतना ही बता पाऊंगा कि जब ये, ये भारत का नक्शा है और ये भूमध्य रेखा लगभग भारत के बीच से गुजरती है, तो जब सूर्य की स्थिति यहाँ पहुंचती है, सन की पोजीशन यहाँ पहुंचती है, तो हवाएं इस तरफ चलना शुरू कर देती हैं, और जब ये हवाएं इस तरफ चलना शुरू कर देती हैं तो यहाँ अरब सागर से ये पानी लेती हैं और उसके बाद ये भारत के इन क्षेत्रों में जाके क्या करती हैं, बारिश करती हैं। और ये वेस्टर्न घाट है, इस वेस्टर्न घाट से टकरा के इधर क्या होती है, अच्छी खासी बारिश होती है, इधर बारिश नहीं होती है। ठीक है, एक बात और लिख लो कि मानसून जो आता है वो हमेशा पश्चिमी पूर्वी तट पे आता है। मानसून हमेशा किसी भी महाद्वीप के पूर्वी तट पे टकराएगा, लेकिन भारत में और गिन्नी की खाड़ी में, भारत में और गिन्नी की खाड़ी जो कहां पे है, अफ्रीका में है, अफ्रीका में है। ये दो जगह ऐसी हैं जहां मानसून क्या आता है, पूर्व की तरफ आके, ना सॉरी पश्चिम की तरफ आके टकराता है। नहीं तो भाई प-, भारत का पश्चिमी घाट पे आता है ना, गिन्नी की खाड़ी में भी पश्चिमी घाट पे आता है। इसके अलावा सब जगह मानसून कहाँ आएगा, पूर्वी घाट पे आएगा। तो उसने जो कहा है उसको देख लेते हैं हम कि निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में उष्णकटिबंधीय मानसून प्रकार की जलवायु है। तो भारत में तो है ही है, भारत में तो है। अगर भारत में है तो ये दोनों तो आंसर हो ही नहीं सकते, ये दोनों थोड़ी हो सकते हैं आंसर, नहीं हो सकते। अच्छा, इसने कहा है एक और दो, इसने कहा है एक और चार। यार चार में साउथ अमेरिका है। साउथ अमेरिका को अगर तुम देखते हो तो साउथ अमेरिका का जो ये एरिया है, ये एरिया देखो हमेशा मानसून कहां पे आके टकराएगा, पूर्वी तट पे आके टकराएगा। इस एरिया में मानसून आएगा, ये ट्रॉपिकल एरियाज नहीं है। अगर ये नहीं है तो ये भी नहीं है, ये भी नहीं है। म्यांमार, म्यांमार तो ट्रॉपिकल एरिया पड़ता है, उष्णकटि, म्यांमार तो भारत के साथ ही तो लगता हुआ क्षेत्र है, तो भारत के साथ ही लगता हुआ क्षेत्र है, तो एक और दो और ए इस सवाल का राइट आंसर हो जाएगा। A will be the right answer of this question. Is it okay? Clear होगी भाई बात? बताओ एक बार मुझे, रिप्लाई कर दो यार, क्योंकि तुम लोग रिप्लाई नहीं करते हो ना तो फिर बड़ी समस्या होती है, बहुत तकलीफ होती है। ठीक है, तो रिप्लाई कर दो एक बार। ठीक है, ठीक है, कर लोगे? चले नेक्स्ट क्वेश्चन पे, चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट बताओ।
बताओ भाई। ओनली वन राइट, शिक्षा का आंसर आ गया ओनली वन राइट। ओके शिक्षा, सभी का आना चाहिए यार आंसर, तुम लोग नहीं देते हो ना तो बड़ा तकलीफ होती है, एक बार सभी लोग रिप्लाई करोगे। अंजलि का भी आ गया ए, ओके। देखें, चलो देखते हैं। ये कहता है consider the following statement with reference to the removal process of the vice president of India, कि भारत के उपराष्ट्रपति को हटाने की प्रक्रिया के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें कि भारत का राष्ट्रपति जो है उसका रिमूवल करना है तो क्या प्रोसीजर होगा। देखो, the resolution for the removal of vice president can be introduced only in the Rajya Sabha and not in the Lok Sabha. उपराष्ट्रपति जो होता है, हाँ भाई, राज्यसभा जो होती है, जो आपकी राज्यसभा होती है, उस राज्यसभा का पदेन सभापति होता है। तो जो वाइस प्रेसिडेंट होता है, the vice president of the India, vice president of India का रिमूवल अगर करना है, this can only be introduced in the Rajya Sabha. उसके रिमूवल के लिए कभी भी लोकसभा में इंट्रोड्यूस नहीं करेंगे, उसका जो रिमूवल होगा वो लोकसभा में इंट्रोडक्शन नहीं होगा। तो उपराष्ट्रपति को हटाने का प्रस्ताव केवल और केवल राज्यसभा में ही पेश किया जाता है, लोकसभा में नहीं। ये बात तो सही है, हाँ भाई, ये बात तो ठीक है, सही है, कोई दिक्कत नहीं है। An advance notice of at least 40 days, एक एडवांस नोटिस देना होगा, कितने दिन का, 40 दिन का, to be given before proceeding with the resolution. समाधान पर आगे बढ़ने के पहले कम से कम 40 दिन का, 40 दिन की अग्रिम सूचना दी जानी चाहिए। ये 40 दिन होगा या फिर ये 14 दिन होगा, ये बताओ मेरे को। ये 40 दिन सही है या 14 दिन सही है? रिप्लाई करो एक बार, बताओ क्या होगा। हाँ भाई, ये जो उसने कहा है कि वाइस प्रेसिडेंट को रिमूव करना है तो ये 40 दिन होगा या फिर ये 14 दिन होगा, बताओगे एक बार, रिप्लाई करोगे?
ये कितने दिन होगा? ये चौदह दिन होगा। फोर्टीन डेज का क्या देना पड़ेगा उसको? नोटिस देना पड़ेगा। चौदह दिन पहले उसने जो कहा है ना कि समाधान पर आगे बढ़ने से पहले कम से कम चौदह दिन की अग्रिम सूचना दी जानी चाहिए। सो स्टेटमेंट नंबर टू सही, राइट थोड़ी है, रॉन्ग है ये तो, दिस इज रॉन्ग हो जाएगा ना, दिस इज रॉन्ग, ये गलत है, ये ठीक है, तो ए इस सवाल का राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, A will be the correct answer of this question, इस सवाल का राइट आंसर है। कर लोगे, समझ आ गई बात? ठीक है, तो देखो आपका जो पेपर है वो पेपर आने वाला है, तो इसलिए अपनी तैयारी को देखो। एक कॉमन सी बात बताता हूं मैं आपको, पता है कि हरियाणा का जो सिस्टम है वो ऐसा है कि पिछले वर्षों को अगर हम देखते हैं हरियाणा सरकार की जो कार्य करने की नीति है वो क्या है, तो इनकी कार्य करने की नीति एक ही रही है कि जब इनको भर्ती करनी होती है तो ये इतनी जल्दी एक्शन में आते हैं कि ये प-, दस दिन में पंद्रह दिन में ज्वाइनिंग करवा देते हैं। ठीक है, नहीं तो ये लटकाए रखते हैं सालों तक। तो उन सभी तथ्यों को ध्यान में रखते हुए आप इस चीज को नहीं सोच सकते कि जब पेपर आएगा तो मैं पढ़ाई कर लूंगा। आपको क्या करना पड़ेगा, आपको तैयारी सिंस द डे वन, जिस दिन आपका नोटिफिकेशन आया था उसी दिन से तैयारी में जुट जाओ, क्योंकि ये एकदम बहुत जल्दी करेंगे और बहुत जल्दी इस भर्ती को भी पूरा कर देंगे और सारे सिस्टम कर देंगे। इन सभी चीज़ों को, इन सभी तथ्यों को ध्यान में रखते हुए आपको आपकी तैयारी के लिए रिगार्डिंग कोई भी किसी भी प्रकार का समझौता नहीं करना पड़ेगा। समझ में आई मेरी बात? ये कहता है, एक बार पढ़ो सवाल को और फिर इस सवाल का आंसर दो कि दुनिया के सबसे अच्छे मछली पकड़ने के मैदान कहाँ बनते हैं। ठीक है, कि दुनिया के सबसे अच्छे जो मछली पकड़ने के मैदान हैं, दो वर्ल्ड के बेस्ट फिशिंग ग्राउंड हैं, वो कहाँ पे फॉर्म होते हैं। The world's best fishing grounds are formed where, दुनिया के सबसे अच्छे मछली पकड़ने के मैदान कहाँ पे बनते हैं। अब हमें इसका आंसर करना है, इसको बताना है। देखो तो पहला ऑप्शन जो है वो पहला ऑप्शन कहता है कि कोस्टल एरियाज यानी कि तटीय क्षेत्र गर्म धाराओं के साथ उच्च घनत्व से जुड़े होते हैं। होता क्या है कि होता जनरली ये है कि जो समुद्र होते हैं ना, वहां समुद्रों में क्या होता है कि दो प्रकार की धाराएं होती हैं, दो प्रकार की धाराएं होती हैं। बेसिकली तो जायर बनता है, लेकिन आप इतना डिटेल में मत जाओ, आप इतना याद रखो दो प्रकार की धाराएं बनती हैं, उसमें एक धाराएं गर्म धाराएं होती हैं और दूसरी जो धाराएं होती हैं वो ठंडी धाराएं होती हैं। हर समुद्र में, हर समुद्र में, हर समुद्र नहीं कहेंगे हम, महासागर कहेंगे। जैसे आपका अटलांटिक महासागर हो गया, जैसे आपका हिंद महासागर हो गया, जैसे आपका प्रशांत महासागर हो गया। हर महासागर में गर्म धाराएं भी होती हैं और ठंडी धाराएं भी होती हैं। किस प्रकार से होती हैं ये देखो, अगर भूमध्य रेखीय क्षेत्रों में धाराएं चल रही हैं, भूमध्य रेखीय क्षेत्रों में, तो आपको पता है कि जो भूमध्य रेखीय क्षेत्र होते हैं यानी कि जो इक्वेटोरियल एरियाज होते हैं, जो क्षेत्र भूमध्य रेखा के साथ साथ होता है, वहां पर जो धाराएं होंगी वो गर्म धाराएं होंगी, और जो ठंडी धाराएं होंगी वो ठंडी धाराएं कहां होंगी, जो ध्रुवीय क्षेत्रों में चलती हैं।
जो ध्रुवीय क्षेत्रों में चलती हैं वो ठंडी धाराएं होती हैं। अब ये धाराएं क्या होती है, ये धाराएं क्या होती है? बेसिकली धाराओं की अगर हम बात करें तो धाराएं क्या होती हैं? It is a band of the swift movement of the water, band of the water which is moving in the ocean. मतलब क्या हुआ, मैं आपको हिंदी में अगर आसान भाषा में समझाऊं कि जब पूरे समुद्र में आ, एक ऐसा प्रतीत हो कि एक नदी बह रही है, बात को समझना, जब ऐसा प्रतीत हो कि समुद्र में एक नदी बह रही है, तो जब हमें ऐसा लगता है कि समुद्र में नदी बह रही है तो वो क्या कहलाती है, वो एक धारा कहलाती है। अब वो इस चीज पर निर्भर करता है कि वो उष्णकटिबंधीय क्षेत्र में है, ट्रॉपिकल एरियाज में है, इक्वेटोरियल एरियाज में है, भूमध्य रेखीय क्षेत्रों में है, तो वो जो धारा होगी वो गर्म धारा होगी। अगर वो ध्रुवीय क्षेत्रों में है, टेम्परेट एरियाज में है या फिर पोलार एरियाज में है, ध्रुवीय क्षेत्रों में है, तो वो जो धारा होगी वो धारा क्या होगी, ठंडी धारा होगी। तो हम ये कह सकते हैं कि उसने कहा है कि दुनिया के सबसे अच्छे मछली पकड़ने के जो ग्राउंड है वो कहां पे बनते हैं, तो दुनिया के सबसे अच्छे मछली पकड़ने के ग्राउंड वहां पे बनते हैं, मैदान वहां पे बनते हैं जहां गर्म धाराएं और ठंडी धाराएं मिलती हैं। अब ये बताओ मेरे को कि जहां गर्म धाराएं और ठंडी धाराएं मिलती हैं वहां ऐसा क्या होता है कि वहां मछली पकड़ने के सबसे अच्छे मैदान बनते हैं? What is the reason? ठीक है, रेलवे का बैच जल्दी ही स्टार्ट होगा सौरव, ठीक है, जब भी स्टार्ट होगा आपको बता दिया जाएगा, ठीक है, यूट्यूब पे एक पूरा मीटअप होगा टीम का और तब आपको इन्फॉर्म कर दिया जाएगा, ठीक है। तो मेरी बात को सुनो कि वहां पर ऐसा क्या होता है कि वहां पे दुनिया के सबसे अच्छे मछली पकड़ने के मैदान बनते हैं। होता क्या है कि जो ये ठंडी धाराएं होती हैं, ये ठंडी धाराएं होती हैं, ये ठंडी धाराएं क्या करती हैं, ये जब समुद्र के नीचे से आती हैं, ठीक है, समुद्र के नीचे से जब ये ऊपर आती हैं तो इनके साथ क्या होते हैं, इनके साथ होते हैं प्लैंकटॉन, प्लैंकटॉन होते हैं। ये जो प्लैंकटॉन होते हैं या फिर जिनको फाइटोप्लैंकटॉन बोलते हैं, P H Y T O, phytoplankton, phytoplankton या प्लैंकटॉन आप कहो जो भी होते हैं, ये ये क्या होते हैं, मछलियों के खाने की भोजन, मछलियों का भोजन होता है एक तरीके से। और ये फाइटोप्लैंकटन या प्लैंकटन जो होते हैं ये कौन सी धाराएं लेके आती हैं, ये ठंडी धाराएं लेके आती हैं। तो ठंडी धाराएं और जब गर्म धाराएं मिलती हैं तो उस एरिया में मछलियों को, मछलियों का देखो आप लोग जी रहे हो, हम लोग जी रहे हैं, हमें भी क्या चाहिए, खाने पीने के लिए अच्छी चीजें चाहिए। इसी प्रकार से मछलियों को भी क्या चाहिए, न्यूट्रिएंट्स चाहिए, उनको भी क्या चाहिए, पोषक तत्व चाहिए। तो उनको जो पोषक तत्व चाहिए वो पोषक तत्व कहां से आता है, प्लैंकटन या फाइटोप्लैंकटन से। वो कौन लेके आता है, ठंडी धाराएं लेके आती हैं। और ठंडी धाराएं लेके आने के कारण इन एरिया में क्या होते हैं, सबसे अच्छे मछली पकड़ने के ग्राउंड बनते हैं, जहां पर जहां पर ये एरिया होते हैं उन एरियाज की जो इकोनॉमी है, वहां का जो आर्थिक ढांचा है वो किस पर निर्भर करता है? मछलियों पर निर्भर करता है। एक बात मैं और बताना चाहूं आपसे कि होता क्या है बेसिकली कि रिसेंट टाइम में आप कुछ साल के बाद देखेंगे कि जनसंख्या जो है वो क्या हो रही है, इंक्रीज हो रही है। लेकिन जनसंख्या इंक्रीज होने के साथ साथ एक बात बताओ आप कि जो भूमि का क्षेत्र जो है, जो लैंड पोर्शन है जहां पे एग्रीकल्चर होती है, जहां पे खेती की जाती है, क्या वो एरिया भी बढ़ रहा है? वो तो फिक्स है ना, वो तो स्टैटिक है ना। अगर वो स्टैटिक है, अगर वो स्टैटिक है तो उस एरिया में क्या होगा, उस एरिया में पर्टिकुलरली कि हमारी जो फूड डिपेंडेंसी है, हम भोजन के लिए जिन चीजों पर निर्भर हैं, तो हम भोजन के लिए जिन चीजों पर निर्भर हैं वो जरूरतें हमारी कहां से पूरी होंगी? वो जरूरतें आने वाले समय में हमारी समुद्रों से ही पूरी होंगी। समुद्रों से क्यों पूरी होंगी? क्योंकि समुद्र जो है हमारे पास, वो समुद्र क्या है, समुद्रों में विभिन्न प्रकार के खाने पीने की चीजें मिलती हैं। देखो हम तो हरियाणा के आदमी हैं, ठीक है, हमें तो क्या चाहिए, हमें तो रोटी चाहिए, दूध चाहिए, घी चाहिए, दही चाहिए, और उसके अलावा कुछ नहीं चाहिए। लेकिन आप अगर ब्रॉड लेवल पे बात करोगे, पूरे विश्व की बात करोगे, global global area global level पे बात करोगे, तो ज्यादातर जो लोग होंगे वो आने वाले समय में किस पे निर्भर होंगे? एक टर्म होती है, एक वर्ड बोला जाता है sea food. Sea food, sea का मतलब क्या हो गया? समुद्र, और फूड का मतलब क्या हो गया? भोजन। तो समुद्री भोजन पर हमारी डिपेंडेंसी बहुत ज्यादा होने वाली है, इसलिए ये जो एरिया है ये इकोनॉमिकली बहुत ही ज्यादा वैल्यूएबल होंगे। दूसरी चीज क्या है कि जिस प्रकार से जलवायु में परिवर्तन हो रहा है, जलवायु परिवर्तन होने के कारण इन क्षेत्रों में बड़ी ही समस्याएं हो रही हैं। जो मछली पालन है वो क्या हो रहा है, कम हो रहा है, जो हमारे लिए एक चिंता का विषय है। ठीक है, तो आंसर क्या हो जाएगा कि warm and cold current meet, जहां पे गर्म और ठंडी धाराएं मिलती हैं। बी इस सवाल का राइट आंसर हो जाएगा। There is a severe lack of phytoplankton. देखो फाइटोप्लैंक्टन जो है अगर उसकी कमी होगी, अगर उसकी कमी होगी तो एक बात बताओ, मछलियां खाएंगी क्या? गहरी समुद्री खाइयां पाई जाती हैं, गहरी समुद्री खाइयां जो होंगी वहां पे नहीं मिलते हमें मछली, बेस्ट फिशिंग ग्राउंड नहीं होते हैं। तो सवाल का आंसर क्या हो जाएगा? B will be the right answer, B इस सवाल का करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है भाई, किसी को कुछ पूछना है तो पूछ लो, किसी का कोई डाउट है, किसी का कोई कंफ्यूजन है, नहीं तो फिर आगे चलते हैं। ठीक है, चलो नेक्स्ट पे चलते हैं। बताओ भाई, हाँ एग्जैक्टली अंजलि, ठीक है, गुड आफ्टरनून। ठीक है, चलो इस सवाल का आंसर दो कि which of the following statement, कि राष्ट्रपति के संबंध में कौन सी स्टेटमेंट सही है, राष्ट्रपति के संबंध में कौन सी स्टेटमेंट सही है। वार्म वाटर्स इशिता, बताओ भाई। चलो देखें, आ जाओ। अमित का आ गया, केवल अमित का आंसर आया और किसी का आंसर नहीं आया। यार आंसर तो सभी लोग दे सकते हो। देखो ये कहता है भारत के राष्ट्रपति के कार्यालय से संबंधित निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है। चलें करें। देखो पहली जो स्टेटमेंट है, the president has the power to grant pardon to a criminal. राष्ट्रपति के पास विशेष मामलों में किसी अपराधी को क्षमादान देने की शक्ति है। बिल्कुल सही बात है। अगर किसी आदमी को फांसी की सजा भी सुप्रीम कोर्ट के द्वारा दे दी जाती है, उच्च न्यायालय के द्वारा अनुच्छेद बेहतर कहता है, तो अगर फांसी की सजा भी दी जाती है तो फांसी की सजा को भी राष्ट्रपति क्या कर सकता है, माफ कर सकता है। राष्ट्रपति क्या कर सकता है, उसको उम्र कैद में भी बदल सकता है। ठीक है, तो स्टेटमेंट नंबर एक जो है वो क्या है, ठीक है, ठीक है जी। The president can promulgate ordinance even when the parliament is in session. संसद सत्र के चलने पर भी राष्ट्रपति अध्यादेश जारी कर सकता है, नहीं कर सकता। अगर संसद का, संसद का सत्र नहीं चल रहा है और कोई ऐसा इमरजेंसी मामला आ गया कि जिसके लिए अध्यादेश लेके आना जरूरी है, तो उस समय राष्ट्रपति क्या कर सकता है, अध्यादेश लेके आ सकता है। जब संसद का सत्र लग चल रहा होगा तो राष्ट्रपति अध्यादेश नहीं लेके आ सकता। ठीक है जी। The president can dissolve the Rajya Sabha during emergency. आपातकाल के दौरान राष्ट्रपति राज्य, राज्यसभा तो भंग होती ही नहीं है। राज्यसभा के जो सदस्य होते हैं वो छह वर्ष के लिए चुने जाते हैं। गुड आफ्टरनून जोनाली। छह वर्ष के लिए चुने जाते हैं। छह वर्ष के लिए चुने जाने के बाद, छह वर्ष के लिए चुने जाने के बाद हर दो साल के बाद एक तिहाई जो सदस्य होते हैं वो रिटायर होते रहते हैं, नए सदस्य आते रहते हैं। राज्यसभा संसद, अ, स्थगित, अ, सॉरी, भंग नहीं होती है। ठीक है, तो ये भी नहीं होगा। नंबर दो और नंबर तीन तो गलत हो गए। ठीक है जी।
अब आंसर आया, अच्छा तुम ये बताओ मेरे को, डी आंसर बता रहे हो, डी बता रहे हो, तो इसका मतलब तीसरी स्टेटमेंट ठीक है? हाँ भाई, जो स्टेटमेंट नंबर तीन है, ईशिता, ईशा है या ईशिता, ईशा है, जोनाली है, अमित है, अंजलि है, ठीक है, और सतीश है। सतीश ये बताओ भाई कि अच्छा बी बता रहे हो, बी ठीक है जी, डी जिसको जी डी जिसने बताया है, तो I think ये तो स्टेटमेंट नंबर तीन तो सही करने का प्रमाण है किसी के पास कि राष्ट्रपति जो है वो राष्ट्रपति क्या कर सकता है कि आपातकाल के दौरान राज्यसभा को भी भंग कर सकता है, तो राज्यसभा भंग नहीं होती है, ठीक है, गलत हो गया। The president has the power to nominate two members in the Lok Sabha from the Anglo Indian community. राष्ट्रपति के पास लोकसभा में एंग्लो इंडियन समुदाय से दो सदस्यों को नामित करने की शक्ति है। एंग्लो इंडियन क्या होते हैं? हाँ भाई, एंग्लो इंडियन क्या होते हैं पहले तो मुझे ये बताओ, बताओ एक बार बताओ। हाँ भाई नमस्ते प्रवीण, मैं ठीक हूं, आप बताइए। आप मनोनीत सदस्य, देखो क्या होता है कि ये वो सदस्य होते थे, उन लोगों को नमो, न, नामित किया जाता था कि जो कुछ ब्रिटिशर्स थे, वो ब्रिटिशर्स जब देश आजाद हुआ तो ब्रिटिशर्स यहीं रह गए। जब वो ब्रिटिशर्स यहीं रह गए तो उनके जो बच्चे हुए, ठीक है, वो यहीं पे उन्होंने अपना जो है वो कामकाज किया, यहीं की उनको सदस्यता मिली, लेकिन वो एंग्लो इंडियन कहलाई। तो वो जो एंग्लो इंडियन थे, तो देखो लोकसभा का मतलब क्या है, लोकसभा का मतलब ये है कि देश के प्रत्येक व्यक्ति का प्रतिनिधित्व वहां पे होना चाहिए। जो भी इस भारत देश में रह रहा है उस प्रत्येक व्यक्ति का प्रतिनिधित्व क्या किसमें होना चाहिए, संसद में होना चाहिए, लोकसभा में होना चाहिए। तो उसके लिए दो सदस्य कहां नामित किए, नाम, नामित किए जाते थे, कहां से दो सदस्य नामित किए जाते थे लोकसभा में, जो एंग्लो इंडियन समुदाय से कहलाते थे। यह स्टेटमेंट गलत है, ठीक। अब कईयों को इस पे आपत्ति हो सकती है, कईयों को इस पे आपत्ति हो सकती है कि सर स्टेटमेंट नंबर चार जो है वो गलत नहीं है। हाँ भाई, हो सकती है कईयों को आपत्ति, और कईयों को आपत्ति होगी, और कुछ महानुभाव ऐसे भी होंगे जो इस वीडियो को बाद में देखेंगे तो वो कमेंट करेंगे, ठीक है, कि सर आपने गलत पढ़ा दिया, ठीक है। कुछ और भी लोग होंगे जो ये कहेंगे कि सर आपने गलत पढ़ा दिया, दो सदस्य तो नामित किए जाते हैं। तो मैं आपको बताना चाहूंगा कि अब ये दो सदस्य नामित कर, जो राष्ट्रपति चुनता था, ये जो सिस्टम है ये अब लोकसभा में खत्म हो चुका है।
समझ आई मेरी बात? सतीश कुमार क्या रिपीट करूं बताइए आप, बताइए। और एक बार ना यार शेयर कर दो, मैं भी शेयर कर देता हूं, एक बार शेयर कर दो। हाँ भाई एक बार शेयर कर दो सभी लोग, शेयर कर दो सभी लोग। ये बात समझ आई मेरी? बताओ, अरे ठीक कह रहा हूं या गलत कह रहा हूं? ये क्वेश्चन ऑप्शन नंबर 4 यार एक बार रिप्लाई करके बता दो। हाँ भाई एंग्लो इंडियन वाला, एंग्लो इंडियन में सतीश मैं ये कह रहा हूं कि भारत सरकार, भारत के संविधान में एक प्रावधान था कि प्रत्येक लोकसभा का जब चुनाव होता था तो भारत का राष्ट्रपति 2 सदस्य एंग्लो इंडियन समुदाय से क्या करता था, नॉमिनेट करता था। ठीक है, ये कहता है president has the power to nominate, राष्ट्रपति के पास लोकसभा में एंग्लो इंडियन समुदाय से 2 सदस्यों को नामित करने की शक्ति है। और मैं कहता हूं कि ये जो सिस्टम है ये अब खत्म हो चुका है। I think 2020 में, 2020 में, अ, वन जीरो फोर्थ, एक सौ चारवां, one zero fourth constitutional amendment act, एक सौ चारवां जो संविधान संशोधन है, I am not sure about this, 104 था या 103 था, एक बार चेक कर लेना, लेकिन मेरे को 104 याद आ रहा है। उसके तहत अब राष्ट्रपति 2 सदस्यों को नोमित नहीं करता है। इस समझ, इस, इस चीज में किसी को दिक्कत है तो बताओ। हाँ भाई, इज इट राइट? तो स्टेटमेंट नंबर 4 गलत है और तुम्हारा सबका ये आंसर गलत है। इस सवाल का राइट आंसर ए होगा। A will be the right answer of this question. Is it okay? समझ आई कि नहीं आई मेरी बात? सतीश, प्रवीण, ईशा, अंजलि, जोनाली, रिप्लाई करो यार एक बार। देखो ये तुम्हारी बड़ी भारी समस्या है कि तुम लोग ना, ना तो रिप्लाई करते हो, ना तुम बताते हो हाँ ना समझ आया नहीं आया, क्या हुआ क्या नहीं हुआ। ठीक है, तो सवाल का जो सही उत्तर होगा वो सवाल का सही उत्तर ए होगा। ठीक है, नोट कर लेना इस बात को। चलो नेक्स्ट पे। ठीक है, ओके। हाँ भाई, किसी को आपत्ति है इस पे? चौथे पे कईयों को आपत्ति होगी, कईयों को आपत्ति होगी क्योंकि रटी रटाई चीजें पढ़ते रहते हैं। ठीक है, चलो नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट बताओ।
बताओ भाई क्या आंसर आएगा इसका? अमित का आ गया महानदी, ठीक है। देखो ये कहता है which of the following river does not flow through a rift valley. निम्नलिखित में से कौन सी नदी है जो भ्रंश घाटी में से नहीं बहती है, रिफ्ट वैली से नहीं बहती है, ठीक है जी। इसने कहा नर्मदा, नर्मदा रिवर जो है वो नर्मदा रिवर कहां से बहती है? भ्रंश घाटी से बहती है। इसने कहा तापी, तापी कहां से बहती है? भ्रंश घाटी से बहती है। दामोदर, दामोदर कहां से बहती है? भ्रंश घाटी से बहती है, ठीक है। रिफ्ट वैली से बहती है सारी। हाँ भाई डी आ जाएगा आंसर, अमित का आंसर डी आ गया, जोनाली का आंसर डी आ गया। देखो ये भ्रंश घाटी क्या होती है कि बेसिकली क्या होता है कि देखो एक चीज समझ लो तुम, याद रहेगा तुम्हें। ये क्या था हमारे पास, ये हमारे पास विंध्याज और सतपुड़ा थे, ठीक है। इन विंध्याज और सतपुड़ा में क्या हुआ, कुछ क्रैक आ गए। क्रैक का मतलब ये बीच में से क्या हो गए, टूट गए। जब ये बीच में से टूट गए तो इनका एक पोर्शन ऊपर रह गया और एक पोर्शन आ गया इनका नीचे, एक पोर्शन रह गया ऊपर और एक पोर्शन आ गया इनका नीचे। जब ये एक पोर्शन जो नीचे आ गया तो ये नीचे आ गया तो यहां से क्या करती है, रिवर नर्मदा बहती है, यहां से क्या करती है, रिवर तापी रहती है, ठीक है। जो छोटा नागपुर प्लेटू का एरिया है, जो छोटा नागपुर पठार का क्षेत्र है, वहां से क्या करती है आपकी दामोदर फ्लो करती है। वहां से आपकी क्या बहती है, दामोदर बहती है। यहां पे क्या है आपके दामोदर, दामोदर वैली कॉरपोरेशन, दामोदर नदी घाटी परियोजना, दामोदर वैली कॉरपोरेशन भी है। इसके अलावा, इसके अलावा यहां पे क्या मिलता है, यहां पे कोल फील्ड है। कोल फील्ड का मतलब क्या है, यहां पे कोयला के क्षेत्र है, ठीक है, कोयला के क्षेत्र हैं। ये जो एरिया है, इसी एरिया को कहा जाता है, इसी एरिया को कहा जाता है Ruhr valley of India, Bharat की रूहर वैली, भारत की रूहर घाटी। रूहर वैली कहां है? ये बेसिकली रूहर घाटी जर्मनी में है, ये जर्मनी में है, जहां पे क्या मिलता है, कोल बहुत ज्यादा मिलता है। इसके अलावा मैं आपसे बताऊं एक बात हमेशा याद रखना, ठीक है, जिंदगी में याद रखना, लिख लेना एक चीज कहीं पे स्टार मार्क करके लिख लेना, जहां कहीं भी भ्रंश घाटी होगी, जहां कहीं भी रिफ्ट वैली होगी, उस रिफ्ट वैली में हमेशा आपको कोयला मिलेगा ही मिलेगा। जहां कहीं भी रिफ्ट वैली होगी, रिफ्ट वैली में आपको कोल मिलेगा ही मिलेगा। आप कहोगे सर क्यों मिलेगा, रीजन क्या है? रीजन ये है जब ये विंध्याज और सतपुड़ा इस प्रकार से थे, यहाँ पेड़ पौधे थे या नहीं थे? यहाँ पेड़ पौधे थे या नहीं थे? आप कहोगे सर थे। कुछ हुआ होगा अंदर, बहुत सारे प्रोसेस होते हैं, टेक्टोनिक प्रोसेस होते हैं। उस टेक्टोनिक प्रोसेस के कारण इस एरिया में क्या हो गया कि ब्लॉक माउंटेन्स जो थे, ये एरिया कहाँ चला गया, ये नीचे धंस गया। जब ये नीचे धंस गया तो यहाँ पे जो पेड़ पौधे जीव जंतु थे वो एक बहुत ज्यादा हाई टेम्परेचर, बहुत ज्यादा हाई प्रेशर में दबे रहे। जब वो टेम्परेचर और प्रेशर में दबे रहे तो उस टेम्परेचर और प्रेशर में दबे रहने के कारण यहाँ पे क्या बन गए, कोल फील्ड बन गए। मेरी बात समझ में आई? अगर हम नर्मदा की बात करें तो नर्मदा रिवर जो है वहाँ पे आपको तवा कोल फील्ड है, तवा, तवा कोल फील्ड है, पेंच कोल फील्ड है, पेंच, पेंच कोल फील्ड है। तवा एक छोटी सी रिवर भी पड़ती है वहाँ पे, एक नदी भी पड़ती है मध्य प्रदेश के एरिया में, ठीक है। तो तवा कोल फील्ड है, पेंच कोल फील्ड है, डीवीसी दामोदर वैली कॉर्पोरेशन है, भारत की रूर घाटी कहा जाता है। रूर घाटी जो है वो जर्मनी में है और जहाँ पे कोयला सबसे अधिक निकलता है। तो ये नर्मदा, दामोदर, तापी, ये सारी की सारी क्या हैं, भ्रंश घाटी में से बहने वाली नदियाँ हैं, रिफ्ट वैली रिवर्स हैं। और केवल और केवल आपकी जो महानदी है वो क्या नहीं है, रिफ्ट वैली रिवर नहीं है। मेरी बात समझ आई? हाँ भाई, किसी को इसमें कुछ पूछना है तो पूछ लो, किसी का कोई डाउट है, किसी को कुछ पूछना है, यू कैन आस्क, पूछ सकते हो तुम। अरे समझ आ गया कि नहीं आ गया? और यार एक बार ना मेरी रिक्वेस्ट है यार, रिप्लाई करते रहो please, it's a humble request, क्योंकि रिप्लाई करते रहोगे मुझे पता चलता रहेगा कि तुम्हें कितनी चीजें समझ आ रही हैं, कितनी चीजें समझ नहीं आ रही है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पे चलता हूं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट बताओ, बताओ, करो रिप्लाई करो इसका। क्लियर है? ओके ओके, बताओ क्या आएगा।
ये कहता है कि निम्नलिखित में से भारत की संसद के बारे में कौन सा कथन सही नहीं है, कि क्या चीज है जो भारत के संसद के बारे में गलत बता रहा है, कौन सी बात है। चलो देखते हैं कि संसद में राष्ट्रपति, लोकसभा और राज्यसभा शामिल है। देखो एक तो कंफ्यूजन ये रहता है कि जैसे अमित का, सतीश का आंसर आया है ए, ठीक है, सतीश का आंसर ए क्यों आया है कि सतीश ने एक चीज देखी कि लोकसभा और राज्यसभा तो ठीक लिखा है, लेकिन ये जो राष्ट्रपति लिख रखा है ये क्या लिख रखा है, गलत लिख रखा है कि भारत की संसद में राष्ट्रपति शामिल नहीं होता। अब मैं आपको बताना चाहूं, आपको एक बात समझाना चाहूं, क्लियर करना चाहूं कि एक तो आप ये चीज हमेशा याद रखेंगे कि भारत की जो संसद है राष्ट्रपति संसद का एक अभिन्न अंग होता है। The president of India is an integral part of the parliament, कि भारत का राष्ट्रपति संसद का एक अभिन्न अंग होता है। तो पार्लियामेंट के अगर आपसे कोई पूछता है कि पार्लियामेंट में कौन-कौन शामिल है, तो आप कहेंगे सर प्रेसिडेंट शामिल है, आप कहेंगे सर लोकसभा शामिल है, आप कहेंगे सर राज्यसभा शामिल है। ये सारे का सारा किस में आता है, लो पार्लियामेंट में आता है, संसद में आता है। अगर ऐसा है तो स्टेटमेंट नंबर एक क्या है, बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल सही है। मेरी बात समझ आई? राष्ट्रपति, भारत का राष्ट्रपति संसद का भाग होता है। The president of India is part of the Indian parliament. Okay, one third of the member of Rajya Sabha retire after every third year, ठीक है जी। राज्यसभा can not be dissolved, ठीक है जी। Some member of Rajya Sabha are nominated by the president, ठीक है जी। अब एक बात बताओ यार, तुम ना एक छोटी सी बात समझो, थोड़ा सा दिमाग लगाओ, थोड़ी सी कॉमन सेंस लगाओ। ये कहता है कि इस बी और सी ऑप्शन को देखो, राज्यसभा के एक तिहाई सदस्य हर तीसरे वर्ष सेवानिवृत्त हो जाते हैं, ठीक है जी। राज्यसभा को भंग नहीं किया जा सकता है, राज्यसभा के कुछ सदस्यों को राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत किया जाता है। तो राज्यसभा के कुछ सदस्यों को राज्य राष्ट्रपति के द्वारा मनोनीत किया जाता है। सचिन तेंदुलकर को मनोनीत किया गया था, ठीक है, रेखा को मनोनीत किया गया था। ये जो मेंबर हैं ये क्या होते हैं, कुछ जिनका विशेष आर्ट में, साइंस में, ठीक है, आर्ट्स में, साइंस में या किसी विशेष, अब आप कहोगे सर सचिन के पास क्या आर्ट है, क्या कला है, उसके पास क्रिकेट खेलने की कला है, उसके पास वो आर्ट है, वो क्रिकेट इतना अच्छा खेलता है, वो क्रिकेट का भगवान है। तो आर्ट साइंस लिटरेचर में अगर कोई विशेष ख्याति प्राप्त व्यक्ति होता है तो राष्ट्रपति उसको क्या कर सकता है, मनोनीत कर सकता है। ये जो सदस्य होते हैं ये इसलिए मनोनीत किए जाते हैं कि जब ऐसे सदस्य उस पर्टिकुलर क्षेत्र में एक विशेष योगदान देने वाले, उस पर्टिकुलर किसी भी फील्ड में एक विशेष क्षमता रखने वाले व्यक्ति, अगर वो व्यक्ति हमारे भारत की संसद में पहुंचेंगे तो जब वो नियम कानून बनाएंगे उन चीजों पे, तो वो ज्यादा बेहतर तरीके से बना सकते हैं। जिसका एग्जाम्पल आप देख सकते हो, भारत के जो फॉरेन मिनिस्टर हैं, एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर हैं एस जयशंकर, वो एक रिटायर्ड अधिकारी हैं। उन्होंने दुनिया के विभिन्न देशों के साथ काम किया, विभिन्न देशों में जाके काम किया है। अगर उन्होंने पर्टिकुलर उन क्षेत्रों में जाके काम किया है तो आज वो उन चीजों को प्रैक्टिकली देख सकते हैं, प्रैक्टिकली सोच सकते हैं और प्रैक्टिकली ये बता सकते हैं कि क्या डिसीजन ठीक होगा और क्या डिसीजन गलत होगा। मेरी बात समझते हो कि नहीं समझते हो? भाई अगर हमें खेल मंत्री चाहिए और खेल मंत्री के लिए हमने किसी स्पोर्ट्स पर्सन को खेल मंत्री बना दिया, तो अगर किसी स्पोर्ट्स पर्सन को खेल मंत्री बना दिया तो वो उस खेल के लिए, खेल के क्षेत्र में विशेष योगदान देने वाले लोगों को या फिर उस खेल प्रतियोगिता, खेल विभाग के बारे में जो नियम कानून बनेंगे उनको ज्यादा बेहतर तरीके से बना सकता है, क्योंकि उसने उस फील्ड में जीवन जिया है। अगर उसने उस फील्ड में जीवन जिया है तो उसको यह पता है कि यहां पे क्या-क्या दिक्कतें आती हैं और उन दिक्कतों को दूर करने की आज आपके पास ताकत है, आज आप उन समस्याओं को सुलझा सकते हो। तो इसलिए यह एक बहुत ही अच्छा प्रावधान है भारतीय संसद प्रणाली का। ठीक है, समझ आई मेरी बात? ठीक है जी, ये बात भी ठीक है। राज्यसभा को भंग नहीं किया जा सकता, राज्यसभा को भंग नहीं किया जा सकता। राज्यसभा, लोकसभा क्या होती है? लोकसभा भंग हो जाती है, क्योंकि लोकसभा जो होती है वो लोगों के द्वारा चुन के आती है, उनको फ्लोर टेस्ट किया जाता है। फ्लोर टेस्ट में अगर मेजोरिटी प्रूव नहीं कर पाती है तो क्या होती है, सरकार खत्म हो जाती है, दोबारा से चुनाव होते हैं। लेकिन राज्यसभा को भंग नहीं किया जा सकता, यह स्टेटमेंट बिल्कुल ठीक है। राज्यसभा के एक तिहाई सदस्य हर तीसरे वर्ष, यह बात ठीक लिखी है सही गलत लिखी है बताओ। सतीश, समित, जितने भी लोग हैं यार, एक बार ना मेरे को रिप्लाई करके बता दिया करो प्लीज, एक रिक्वेस्ट है मेरी तुमसे छोटी सी, ठीक है। तुम रिप्लाई नहीं करोगे तो मैं चीजों को ज्यादा अच्छे से समझा नहीं पाऊंगा, और एक बार तुम बताते रहोगे तो मैं समझता रहूंगा कि आपको कितना समझ आ रहा है कितना नहीं आ रहा है। कि संसद में ना सॉरी राज्यसभा के एक तिहाई सदस्य हर तीसरे वर्ष, ये बताओ मेरे को, ये बात ठीक है या गलत है? यहां पे तीसरे वर्ष आना चाहिए था, ये तीसरे वर्ष आना चाहिए था या दो वर्ष आना चाहिए था, ये बता दो मुझे एक बार। ये ठीक, ये मेरे को तो इसमें कुछ गड़बड़ लग रही है यार, तुम्हें भी लग रही है क्या? हो रहा है कुछ महसूस यहां पे? हाँ, ईशा कह रही है कि सर ऑप्शन दो में member retire every two year में, हाँ बिल्कुल सही बात है। मेघा नमस्ते, ठीक है, ये क्या है, रॉन्ग है, तीसरे वर्ष नहीं, यहां पे क्या आना चाहिए था, दूसरे वर्ष आना चाहिए था। अरे छह साल के लिए होते हैं ना ये सदस्य, छह साल के लिए चुन के आते हैं, तो छह साल के लिए अगर चुन के आते हैं तो हर दो साल के बाद एक तिहाई सदस्य क्या होते रहते हैं, रिटायर होते रहते हैं, इसीलिए तो ये परमानेंट सदन है, ठीक है। ओके, तो इस सवाल का जो आंसर होगा वो बी हो जाएगा, ठीक है। चलो नेक्स्ट पे बताओ, किसी को कुछ डाउट है, किसी को कुछ पूछना है तो पूछ सकते हो आप, अदरवाइज फिर हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। चलो बताओ, हिंदी में दिखा देता हूं।
देख लो एक बार और फिर इस सवाल का आंसर करो क्या है। और यार एक बार ना सारे लोग रिप्लाई करते रहो प्लीज, ठीक है, चीजें ज्यादा बेहतर, ज्यादा अच्छे से चलती रहेंगी, ज्यादा स्मूथली चलती रहेंगी। ये कुछ पेड़ों की प्रजातियां हैं जिनके बारे में ये बात करता है। देवदार, चंदन, शीशम, ओक, ठीक है, हिंदी में देख लो, फिर इंग्लिश वाले इंग्लिश में देख लो। देखो चलें करें समझें, सी आ गया जोनाली का सी। यार और भी बताओ, सभी लोग बताओ एक बार यार, रिप्लाई सभी लोग करो, आंसर सभी लोग दो, क्या आएगा। देखो ये कहता है सबसे पहले कि देवदार, ठीक है, देवदार की बात करता है ये, एक मिनट, देवदार, ये जो देवदार वृक्ष है ये जनरली कहां मिलते हैं? ये जनरली मिलते हैं कि हिमालय पर्वत की जो दक्षिणी क्षेत्र है, हिमालय पर्वत की जो सदर्न स्लोप्स हैं, दक्षिणी जो स्लोप है, दक्षिणी ढलान है, वहां पर मिलते हैं। ऑन एन एवरेज 2000 मीटर की हाइट पे, 1500 मीटर की हाइट पे, 2500, मतलब ये जो हाइट मैं आपको बता रहा हूं ना, किसी किताब में आपको मान लो 1800 मीटर लिखा हुआ मिल जाए तो ये मत कहना वहां पे कि गलत पढ़ा के चला गया, ये ऑन एन एवरेज होता है 1500 से 2000 मीटर की जो हाइट होती है, गुड आफ्टरनून आर्मी फिटनेस, 1500 से 2000 के मीटर की हाइट होता है, वहां पे ये वन मिलते हैं। तो देवदार जो है, देवदार हो गया, ठीक है, सिल्वर फर हो गया, एक पाइन होता है, पाइन, ठीक है, पाइन हो गया, ये सारे के सारे पेड़ वहां पे मिलते हैं। तो ए के सामने एक आएगा, ठीक है, ए के सामने एक आएगा। मेरी बात समझ आ गई, क्लियर होगी बात? अब ए के सामने अगर एक आएगा तो सवाल का आंसर आ गया। अगर तुम्हें और नहीं पता ना, कोई सा भी, कोई सा भी आंसर मान लो मेरे को नहीं आता आगे क्या आएगा, तो कोई सा भी आंसर नहीं आता तो भी मेरे सवाल का आंसर आ गया, आंसर बी होगा। हाँ बिल्कुल सतीश बी होगा, बी बिल्कुल राइट है। क्लियर होगी बात?
ठीक है, बी, हाँ ईशा बिल्कुल बी होगा। दूसरा कहता है चंदन। देखो ये जो चंदन है ना, जो सैंडलवुड है, इसके बारे में तुम्हें एक बात बताऊं कि उष्णकटिबंधीय पर्णपाती, ये पर्णपाती का मतलब ये होता है कि ये पेड़ अपनी पत्तियों को क्या कर देते हैं, अपने पत्तों को क्या कर देते हैं, गिरा देते हैं। ठीक है, जनरली अपने पत्तों को क्या कर देते हैं, गिरा देते हैं। ये जब ड्राई सीजन आता है, जब सूखा मौसम आता है, तो इनके पत्ते क्या हो जाते हैं, इनके पत्ते टूट जाते हैं, टूट के गिर जाते हैं। जैसे इसमें आपका आ, आ, ये हो गया सैंडलवुड हो गया, सैंडलवुड तो चंदन ही होता है। एक पेड़ होता है एबनी, ठीक है, एक पेड़ होता है महागनी, एबनी, महागनी, सैंडलवुड, ये जो टीक, टीक, टीक भी इसी में आता है। ठीक है, ठीक है, ये सारे के सारे पेड़ किस में आते हैं, उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन में आते हैं। उष्णकटिबंधीय क्षेत्र में होंगे। और पर्णपाती, पर्णपाती, गुरुजी foundation, good afternoon Dhruv, foundation batch में जीके की क्लास, फाउंडेशन बैच में भाई सतीश एक बार आप टाइम टेबल चेक कर लो, उसमें कब से लिख रखी है कि जीके की क्लास कब से दिखा रहा है, जब से दिखा रहा है तब से ही शुरू होगी। ठीक है, तो यहां क्या हो जाएगा, उष्णकटिबंधीय पर्णपाती। इसके बाद शीशम, शीशम जो है वो कहां पे मिलता है, उष्णकटिबंधीय सदाबहार वनों में मिलता है। ठीक है, ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट जो होते हैं वहां पे क्या आपको मिलता है, वहां पे आपको शीशम मिलता है। क्लियर होगी बात। और एक बात और बता दूं तुम्हें, इस एरिया में आपको सबसे ज्यादा वन देखने को मिलते हैं। मैक्सिमम जो पेड़ होते हैं वो सबसे ज्यादा वन आपको यहीं देखने को मिलते हैं। मैक्सिमम वैरायटीज ऑफ जो पेड़ों की वैरायटीज है वो यहीं पे देखने को मिलती है। क्लियर होगी बात? हाँ भाई, इज इट राइट? ठीक है, चौथा जो है ध्रुव बैच लेना है तो भाई जब वीडियो स्टार्ट हुई थी ना तो स्टार्टिंग में आप जाके देखो, मैंने सारा प्रोसेस समझा रखा है आपको। ठीक है, आप वहां से देख लो एक बार। चौथा है ओक। ओक जो हो गया वो ओक कहां पे हो गया, एक ही ऑप्शन बच गया, शीतोष्ण कटिबंधीय वनों में आपका क्या पाया जाता है, ओक पाया जाता है। क्लियर होगी बात? हाँ भाई, ओक हो गया, यूकेलिप्टस हो गया, ये सारे के सारे यहीं पे शीतोष्ण सदाबहार वनों में पाए जाते हैं। तो सवाल का जो राइट आंसर है वो राइट आंसर बी है। B is the correct answer of this question. अरे यार एक बार ना हाँ ना जितने भी लोग हो कुछ बताओ, ठीक है, एक बार ना रिप्लाई करो सारे लोग पहले। चलो फिर करता हूं मैं अगले सवाल पर डिस्कशन। एक बार पहले सारे लोग रिप्लाई करके बताओ कि सर समझ आ रहा है, क्लास ठीक चल रही है, जो बता रहा हूं मैं बातें आपको वो आपके एग्जाम से संबंधित हैं, ठीक है, क्योंकि मैं अक्सर देखता हूं खाली बैठा रहता हूं तो कि चल इस वीडियो को देख लेता हूं, तो उसमें मुझे तुम्हारा कोई कमेंट मिलता नहीं है नीचे, ठीक है, मैं कई बार क्लिक करके देखता हूँ। तो यार हम आपके लिए इतना कुछ कर रहे हैं, ठीक है, आपके लिए अच्छा कंटेंट लेके आते हैं और सारी चीज़ें लेके आते हैं, तो तुम एक कमेंट नहीं कर सकते क्या? ये फेयर है? I think this is not fair. ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट बताओ।
अरे मैं झूठ नहीं बोल रहा। गुड आफ्टरनून आशा, झूठ नहीं बोल रहा अंजलि, तुम नहीं करते हो कमेंट, मैं देखता हूं तुम्हारे कमेंट मिलते ही नहीं है, ठीक है। तुम करोगे कमेंट तो एक बात बताओ, मैं झूठ क्यों बोलूंगा, ये बताओ मेरे को। कंटिन्यू कर रहे हैं, कंटिन्यू कर रहे हैं, कंटिन्यू कर रहे हैं, बताओ। चलिए, ये कहता है आपसे I will leave a comment sir, but Dhruv you are not leaving the comment. If you will leave a comment then why should I say this to you? देखो ये कहता है, ठीक है, कि who among the following certifies a bill as a money bill. निम्नलिखित में से कौन किसी विधेयक को धन विधेयक के रूप में प्रमाणित करता है, ठीक है। तो जनरली क्या होता है कि इसमें कंफ्यूजन रहता है प्रेसिडेंट में और किसमें, स्पीकर ऑफ द लोकसभा में। भाई काउंसिल ऑफ स्टेट हो गया, राज्यों की परिषद के अध्यक्ष, ये तो गलत हो गया देखते ही, इसका तो धन विधेयक से, ठीक है, कोई लेना देना है ही नहीं, बात खत्म करो इसकी तो, ठीक है। उसके बाद कहता है फाइनेंस मिनिस्टर, और कईयों के दिमाग में एक बात आती है, क्योंकि हम अपना दिमाग ना, today is my first day sir, Dhruv this is not your first day, I have seen you many times before this event on this channel, okay, so don't tell a lie, this is not fine. The speaker of the Lok Sabha और एक फाइनेंस मिनिस्टर तो सबसे ज्यादा कंफ्यूजन क्रिएट करता है। फाइनेंस मिनिस्टर जो होता है उसका इस चीज से कोई लेना देना नहीं है कि कौन सा जो बिल है वो मनी बिल है या नहीं है, ठीक है। बेसिकली होता क्या है, बेसिकली होता क्या है कि सर्टिफाई ये करेगा speaker of the Lok Sabha, Lok Sabha का अध्यक्ष। आर्टिकल कितना है, आर्टिकल 110 है। कोई 100 बार पूछी गई होगी ये बात कि जो मनी बिल होता है, जो धन विधेयक होता है, वो किस अनुच्छेद में आता है, तो धन विधेयक अनुच्छेद 110 में आता है। दूसरी बात, दूसरी बात क्या है कि जो धन विधेयक होता है ये हमेशा आपका कहां लाया जाता है, लोकसभा में लाया जाता है। धन विधेयक कभी भी राज्यसभा में नहीं लाया जाता। राज्यसभा की इसमें कोई ज्यादा पूछ होती नहीं है। राज्यसभा को जस्ट यहां पे सारा डिस्कशन होने के बाद, लोकसभा में होने के बाद राज्यसभा को दे दिया जाता है कि देख लो इसको। राज्यसभा क्या करती है, देखती है। राज्यसभा में अगर उन्होंने कुछ चेंजमेंट के लिए कहा कि सर इसमें थोड़ा सा ऐसे ना बदल लो, ठीक है, और उन्होंने कहा कि ठीक है बदल लेते हैं, तो लोकसभा की मर्जी है, वो बदले तो बदले या नहीं है कह देंगे चलो अपना काम करो, ठीक है, तुम्हारी कोई जरूरत है नहीं। तो मनी बिल जो होता है, जो धन विधेयक होता है, उस पर एक्सक्लूसिवली राइट किसका होता है? लोकसभा का होता है। प्रेसिडेंट की प्रायर वो ली जाती है, अनुमति ली जाती है, और उसके बाद सर्टिफाई कौन करता है? सर्टिफाई करता है कि ये जो बिल है ये धन बिल है, मनी बिल है, धन विधेयक है। इस चीज की सर्टिफिकेशन की पावर जो होती है वो लो-, लोकसभा का जो स्पीकर होता है वो उसकी बहुत ज्यादा ताकत होती है। टेबल ऑफ प्रेसिडेंस में भी वो अच्छे पोजीशन रखता है, ठीक है। और लोकसभा का स्पीकर ही इस चीज को वेरीफाई करता है कि पर्टिकुलर जो बिल है वो मनी बिल है या नहीं है। तो फाइनेंस मिनिस्टर भी नहीं होगा, ये तो होगा ही नहीं, प्रेसिडेंट भी नहीं होगा, speaker of the Lok Sabha, B will be the right answer. Okay okay Dhruv, tell me what are the, uh, what are the your issues, ठीक है। If you have any issue you can discuss it with me, then I will improve it myself. आप बता सकते हैं मुझे, no issue about it. I am trying to teach you at best of my level. I am trying to provide you much more information, much more information, and I am teaching you in the way that I clear all the four options. That's why you will feel better and you can understand easy in the easy way. Okay, ठीक है भाई। तो आंसर क्या हो जाएगा? The answer of the question will be the speaker of the house of the people, Lok Sabha का जो अध्यक्ष होगा वो। चलो नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट बताओ, बताओ भाई। ओके बताओ, निम्नलिखित में से कौन सी रबी की फसल नहीं है? ठीक है, रबी की फसल कौन सी नहीं है? देखो ये सवाल जो है ना, सतीश कह रहा है गुरुजी हिंदी में बोलो जी, इतनी इंग्लिश कौन नहीं आती। अरे मेरे भाई मैं तो हरियाणवी में बोल लूंगा, मन कोई तकलीफ नहीं है, मेरे को कोई, मन कोई समस्या नहीं है, ठीक है। बट अगर कोई सामने वाला हिंदी में बोल रहा है तो हिंदी में बोल लेंगे, सामने वाला अंग्रेजी में बोल रहा है अंग्रेजी में बोल लेंगे, अगर सामने वाला हरियाणवी में बोल रहा है तो हरियाणवी में बोल लेंगे, अपने को तकलीफ थोड़ी है, कोई ऐसी दिक्कत नहीं है, ठीक है। बट जनरली क्या होता है कि मैं आपसे एक बात बताऊं कि मान लो अपना चैनल है हरियाणा अड्डा 24/7, तो यूट्यूब तो ओपन चीज होती है, ठीक है।
यूट्यूब पे तो कोई भी आ सकता है, ऐसा थोड़ी है कि sir could you tell me how can connect with you as I wanted your guidance on upcoming Chandigarh police constable. Isa, you can connect me on this Telegram ID Narendra sir underscore C set underscore Adda twenty four seven I S. Okay, तो चीज बात क्या होती है कि आप इस चैनल पे ऐसा नहीं है कि केवल हरियाणा के ही लोग आते हैं, क्योंकि मान लो ज्योग्राफी पढ़ रहे हैं हम, पॉलिटी पढ़ रहे हैं हम, तो वो तो सभी एग्जाम में आती है, ठीक है। नहीं नहीं सतीश, हरियाणवी में बोल लूंगा, मन में कोई तकलीफ ना है भाई, ठीक है। मैं अब तुम सोचते हो कि पता नहीं मैं कैलिफोर्निया थोड़ी आ रहा हूँ, मैं भी थारा ही भाई बंधु हूँ, ठीक है, हरियाणा तो ही हूँ। लेकिन क्या है कि if I am teaching you at this level, मैं आपको यहाँ खड़ा होकर पढ़ा रहा हूँ, तो at least I have to maintain some decorum, ठीक है। तो कुछ डेकोरम होना चाहिए। तो इसलिए मैं क्या है कि मैं कभी हरियाणवी का प्रयोग नहीं करता क्लास में, ठीक है। मानते हो नहीं मानते हो ना? तो हरियाणवी मन भी आवे भाई, ठीक है, मैं भी बोल लूंगा, कोई तकलीफ है नहीं ऐसी मेरे को। बट आप समझते हो नहीं समझते हो, आप लोग सारे मैच्योर हो यार, समझदार हो, तो इसलिए मैं बोलता नहीं हूं कभी, ठीक है। We have to maintain a decorum, ठीक है। कोई भी देखता है इसको तो ऐसा थोड़ी है कि ये रबी की फसल, which of the following are not rabi crops, ये सर सवाल हरियाणा के ही जरूरी, कोई भी देख सकता है, ठीक है। That's why आप कभी भी, अच्छा मेरी जो आवाज है, मेरी जो भाषा है, उसको देख के जनरली अगर मैं किसी क्लास को अटेंड कर रहा हूं तो मेरी आवाज को समझ के कोई ये नहीं बता सकता मैं हरियाणा से बिलोंग करता हूं, ठीक है, कोई नहीं बता सकता इस बात को। बट क्यों? क्योंकि मैं कभी प्रयोग करता ही नहीं हूं, इसलिए नहीं करता हूं कि जरूरत ही नहीं है, ठीक है। ओके चलो आ जाओ बैक टू द क्वेश्चन, छोड़ो, that's a different issue कि निम्नलिखित में से रबी फसल नहीं है। फसलें तीन प्रकार की होती हैं, रबी, खरीफ और तीसरी क्या होती है, जैद। रबी की फसलें वो होती हैं जो कब बोई जाती हैं, आप लोग हरियाणा से बिलोंग करते हो, ठीक है, तो आप लोगों को पता है कि कृषि प्रधान राज्य है अपना, तो कृषि प्रधान राज्य है तो रबी की फसलें वो फसलें होती हैं जो अक्टूबर या नवंबर में बोई जाती हैं, अक्टूबर नवंबर में बोई जाती हैं और अक्टूबर नवंबर में बुआई होती है और अप्रोक्सीमेटली फरवरी के लास्ट में, या फरवरी के लास्ट में नहीं तो हम कह सकते हैं मार्च में, फरवरी मत लिखो मार्च लिखो, मार्च लास्ट में और अप्रैल फर्स्ट में इनकी क्या हो जाती है, कटाई हो जाती है। उसके बाद क्या होता है, देखो एक पर्टिकुलर, पर्टिकुलर सी बात देखी होगी तुमने, जनरली क्या होता है कि फरवरी तो नहीं मार्च में फसलों की कटाई हो जाती है, सरसों हो गया, गेहूं हो गया, इसकी कटाई होगी। उसके बाद अप्रैल, मई, जून और जुलाई में आके किसकी बुआई शुरू होती है, खरीफ की, जुलाई में आके, जून में या जुलाई में। और इसकी कटाई कब हो जाती है, सितंबर के लास्ट जो वीक होता है, सितंबर का लास्ट या अक्टूबर का फर्स्ट होता है, जब इसकी कटाई हो जाती है। इस मौसम के बीच में, इस मौसम के बीच में मार्च अप्रैल से जुलाई के बीच में जो फसलें बोई जाती हैं उनको क्या कहते हैं, जैद क्रॉप्स कहते हैं। These are known as the zaid crops, जिसमें क्या आता है आपका तरबूज, आपका खरबूज, ठीक है, तरबूज, खरबूज, खीरा, ठीक है, ककड़ी, ये जो फसलें होती हैं ये फसल कौन सी होती है? जैद क्रॉप्स होती है, ठीक है, ये जैद क्रॉप्स होती हैं। रबी की फसलें वो होती हैं जैसे गेहूं हो गया, सरसों हो गया, ठीक है। खरीफ की फसलें होती हैं बाजरा हो गया, कपास हो गया। तो उसने कहा है कि रबी की फसल नहीं है, तो सबसे पहला ये ऑप्शन है कपास, कपास नहीं होती, इसका मतलब ए सही आंसर है, ठीक है। <clears throat> ग्राम, मटर, सरसों, ठीक है, तो ये तो सारी किसकी फसलें होगी, ये तो सारी, देखो आपको मान लो नहीं पता, आपको नहीं पता इनके बारे में, मटर के बारे में, सरसों के बारे में, let us suppose नहीं पता, तो भी आपको पता है ए केवल आपका एक ही है, ठीक है। रबी की फसल कौन सी नहीं है, तो सर रबी की फसल कपास नहीं है, जो कपास है या फिर आपका बाजरा है, बाजरा है या जवार है, ये किसकी फसल होती है सर? ये खरीफ की फसल होती है, ये खरीफ की फसलें होती है, ठीक है। A will be the right answer. हाँ एग्जैक्टली आशा, कॉटन आएगा, A will be the right answer, A इस सवाल का राइट आंसर हो जाएगा। चलो नेक्स्ट पे चलते हैं, नेक्स्ट बताओ, Which among the following state is the major producer of cotton, groundnut and tobacco in the India? कौन सा राज्य भारत में कपास, ठीक है जी, मूंगफली और तंबाकू का प्रमुख उत्पादक है? कपास भी होती है, मूंगफली भी होती है और तंबाकू भी होता है, ठीक है। देखो तंबाकू के क्षेत्र में जब भी आपको मिलता है तो आप गुजरात को बिना देखे लगा दिया करो, ठीक है, गुजरात को बिना देखे लगा दिया करो, ठीक है। तो गुजरात क्या हो जाएगा, इस सवाल का राइट आंसर हो जाएगा। तंबाकू दिखते ही गुजरात मार दिया करो, ठीक है, ओके, is it okay. तो इस सवाल में कुछ ज्यादा है नहीं समझाने का कि देखो वो देखना है आपको, वो राज्य देखना है जहां कपास भी होती है। तो गुजरात में क्या है, दक्कन लावा का जो पठार है, गुजरात में बेसिकली काठियावाड़ का जो क्षेत्र है, काठियावाड़ का जो क्षेत्र पड़ता है गुजरात में, उसमें क्या है, दक्कन लावा के पठार में आता है वो। और दक्कन का जो पठार है, दक्कन का पठार, दक्कन के पठार में कैसी मिट्टी मिलती है, काली मिट्टी। काली मिट्टी क्यों मिलती है, क्योंकि वो किससे बना हुआ है, बसाल्ट से। बसाल्ट क्या होता है, नरम चट्टान होती है। नरम चट्टान होने से क्या होता है, टूट जाता है, और टूट जाने से क्या बनते हैं, फाइन क्रिस्टल बनते हैं। और फाइन क्रिस्टल बनते हैं तो वहां पे कैसी मिट्टी हो जाती है, काली मिट्टी हो जाती है। और ये जो काली मिट्टी होती है ये कपास के लिए सबसे अच्छी होती है। इसका जो दूसरा नाम है वो काली कपास मृदा भी है।
काली कपास मृदा भी है, ठीक है। इसके छोटे छोटे कण होते हैं जो पानी को क्या करके रखते हैं, पानी को अब्जॉर्ब करके रखते हैं, पानी को सोख लेते हैं, तो वहां पे क्या होती है, क्ले टाइप बन जाती है, ठीक है, चिकनी सी मिट्टी बन जाती है। और यही जो मिट्टी होती है इसी को क्या कहा जाता है, self ploughing soil. Self ploughing, self ploughing soil क्यों कहा जाता है, क्योंकि प्लोइंग का मतलब होता है जुताई करना, ठीक है। हम जब भी किसी खेत की जुताई करते हैं, आप लोग हरियाणा से हो, ठीक है, तो कृषि प्रधान राज्य है, तो तुम्हें पता होना चाहिए इस बात का कि हम जनरली जब फसलें बोते हैं तो फसलें बोते हैं तो फसलें बोते हैं तो जुताई क्यों करते हैं, ठीक है। उससे पहले हम ये कहते हैं ना कि ट्रैक्टर से या फिर अपने उससे जो भी होता है साधन उससे कि इसकी जुताई कर लेते हैं। उससे क्या होता है कि जो मिट्टी होती है ना, एक तो उसके छोटे छोटे बारीक कण टूट जाते हैं, ओके। बारीक कण टूटने के साथ साथ, बारीक कण टूटने के साथ साथ दूसरा क्या होता है कि जुताई होने से उस मिट्टी में एयर पास हो जाती है, हवा, हवा जब उसमें से पास होती है ना तो उसको ऑक्सीजन मिल जाती है मिट्टी को, तो उसके लिए भी हम क्या करते हैं, जुताई करते हैं। आपने देखा होगा ना कई बार क्या होता है कि हमने फसल बो दी, ठीक है, कोई भी फसल की बुआई कर दी, उस फसल की बुआई करने के बाद क्या होता है कि दो दिन के बाद बारिश आ गई। अब दो दिन के बाद बारिश आ गई तो क्या कहते हैं, अपनी हरियाणा में बोलते हैं पाठा मार गया, ठीक है। इसका मतलब क्या होता है कि अब जो मिट्टी है ना उसमें जो बीज हमने बोया था वो बीज बाहर नहीं निकलेगा, बीज बाहर नहीं निकलेगा। अब एक बात बताओ, दोबारा से जब हम उस खेत में बुआई करते हैं तो दोबारा से जब बुआई करते हैं तो बुआई करने से पहले हम उस खेत को क्या करते हैं, उस खेत की प्लोइंग करवाते हैं, जुताई करवाते हैं। किस लिए करवाते हैं कि इसमें दोबारा से क्या सर्कुलेट हो जाए, ऑक्सीजन सर्कुलेट हो जाए। और ये जो काली कपास मिट्टी होती है इसमें क्या होता है, इस मिट्टी के अंदर जब ये मिट्टी चिकनी होती है, जब इसको पानी मिलता है और जब ये सूखती है तो इसमें फट जाते हैं क्रैक। क्रैक का मतलब इसमें आ जाती है दरारें, और वो दरारें आने से ऑक्सीजन अपने आप क्या हो जाती है, सप्लाई। और जब ऑक्सीजन अपने आप सप्लाई हो जाती है तो इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम काली कपास मिट्टी बोलते हैं, जो सेल्फ प्लोइंग फील्ड है। एंड अदर देन दिस इसका एक और नाम भी है जिसको कहते हैं रेगुर मिट्टी। इस काली कपास मिट्टी का जो दूसरा नाम है वो है रेगुर मिट्टी, ठीक है। ये आंसर इसका डी हो जाएगा, Gujarat. Okay, D will be the right. Yeah, that's I am telling you Dhruv, we plow the field to let the wind pass and the soil can absorb oxygen and that will increase our fertility. Okay, कर लोगे भाई, आ गया समझ में? ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलें, नेक्स्ट पे चलते हैं। बताओ क्या आएगा।
बताओ, बैठ जाता हूं मैं भी दो मिनट, एक घंटा हो गया, बैठ के पढ़ा देता हूं दस मिनट तुम्हें। सतीश कह रहे हैं रिप्लाई गुरुजी, क्या रिप्लाई करना है भाई? सतीश का क्वेश्चन क्या आ गया है, बावन पॉइंट सत्रह प्लस पाँच P W D O H category Haryana group D में बिल्कुल है चांस, क्यों नहीं है, पांच नंबर है आपके पास ऊपर के, ठीक है, बावन पॉइंट सत्रह वैसे बन रहे हैं, तो बिल्कुल है चांस आपके पास, क्यों नहीं है, ठीक है। मेघा का आ गया सी, जोनाली का आ गया सी। ओके, देखो ये कहता है कि at the mouth, mouth of the which of the river is bird foot delta, कि निम्नलिखित में से किस नदी के मुहाने पर पक्षी के पैर का डेल्टा बनता है। देखो पक्षी के पैर का जो डेल्टा होता है ना, वो डेल्टा तब बनता है जब लंबी रिवर होती है, ठीक है, और सेडिमेंट ज्यादा हो जाता है, फ्लो कम हो जाता है, वहां पे जनरली क्या बनता है, पक्षी के पैर का डेल्टा बनता है। इसको क्या कहते हैं, याद रख लेना, इसी का दूसरा नाम है फिंगर डेल्टा। इसी डेल्टा का जो दूसरा नाम है this is the finger delta, उसी को क्या कहते हैं, फिंगर डेल्टा कहते हैं। ये जो बनता है, ये बनता है आपकी एक नदी है जिसका नाम है मिसिसिपी। एक तो इसको मिसिपिसी बोलते हैं कई, ठीक है, तो एक तो इसका नाम सही बोलना मिसिसिपी। तो जो मिसिसिपी रिवर है, मिसिसिपी रिवर के माउथ पे क्या बनता है, ये फैक्चुअल सवाल है, इसमें मैं ज्यादा कुछ आपको समझा नहीं सकता, बता नहीं सकता, ठीक है, कि eye contact is very important sir, so please don't sit. Dhruv is telling me that eye contact is very important. I know eye contact is very important, and basically I was a teacher in the offline from the last I think 7 or 8 years. So Dhruv, I prefer the offline teaching, but as the time changes we are in the online mode. But if I am sitting then also we are in the eye contact. Okay, so I don't think कि there is any issue. नमस्कार वीर, क्या हाल चाल है? तो मिसिसिपी इसका आंसर हो जाएगा, D will be the right answer, ठीक है, ओके। चलें नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करें, चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं।
बताओ चलो। हाँ बिल्कुल बिल्कुल। So if I am visible then you should have no problem. बताओ। ये कहता है there is parliamentary system of government. Mohit देखो ऐसा है, पीएच की कट ऑफ क्या है ग्रुप डी में, तो ये कट ऑफ तो देख बता पाना मुश्किल है, ठीक है, मानते हो नहीं मानते हो मोहित? सुन लो, सुन लो मेरी बात मोहित, ठीक है, कि ये चीज तो बता पाना है मुश्किल कि कट ऑफ क्या रहेगी, क्योंकि हरियाणा की कट ऑफ बहुत सी चीजों पर निर्भर करती है, ठीक है। ये ग्रुप सी का रिजल्ट पहले आता है, ग्रुप डी का रिजल्ट पहले आता है, क्या करते हैं क्या नहीं करते हैं, उन सारी चीजों पर निर्भर करेगी। बट ये है कि आप अपनी जो तैयारी है वो साथ के साथ जारी रखो, ठीक है। देखो ये कहता है कि भारत में संसदीय शासन प्रणाली है, क्यों है, क्यों है, रीजन पूछा है उसने। There is parliamentary system of government in India. थोड़ा सा टेक्निकल सवाल है, ठीक है, थोड़ा सा टेक्निकल सवाल है, बट आप समझ जाएँगे कि लोकसभा सीधे लोगों द्वारा चुनी जाती है, ठीक है, बात तो ठीक है, लोकसभा सीधे लोगों द्वारा चुनी जाती है, ओके। दूसरी क्या है, संसद संविधान में संशोधन कर सकती है। देखिए यार मोहित, ऐसा है भाई, मैं बताने को कुछ बता के चला जाऊँगा, ठीक है, आप सोचोगे कि गुरुजी बता के चले गए, और मेरी एक खास बात है, एक विशेषता है कि मैं झूठ नहीं बोल सकता, मैं झूठ नहीं बोल सकता। बताऊँगा तो आपको सत्य ही बताऊँगा, अदरवाइज मैं ये कह दूँगा कि मुझे नहीं पता, ठीक है, दैट्स इट। क्योंकि एक झूठे वादे से एक बेहतर इनकार जो होता है वो अच्छा होता है कि भाई मेरे को नहीं पता, आप उस पे बैठे रहो, आप सोचो गुरुजी ये बता गए थे, इतने नंबर मेरे बन रहे हैं तो मेरा तो सिलेक्शन है पक्का, ठीक है। तो ये झूठे वादे में नहीं कर सकता, इसलिए मैं आपको कोई अश्योरिटी नहीं कर सकता, ठीक है। देखो लोकसभा सीधे लोगों द्वारा चुनी जाती है, ठीक है, अच्छा, लोकसभा सीधे लोगों द्वारा चुनी जाती है, ये पार्लियामेंट्री सिस्टम है नहीं है। संसद संविधान में संशोधन कर सकती है, बिल्कुल कर सकती है। संसद जो है वो अगर पार्लियामेंट्री सिस्टम नहीं होता, संसदीय प्रणाली नहीं होती, तो भी संविधान में संशोधन कर सकती है, ठीक है।
राज्यसभा को भंग नहीं किया जा सकता, राज्यसभा को भंग नहीं किया जा सकता, ठीक है तुम्हारी बात मान ली, राज्यसभा को भंग नहीं किया जा सकता, लेकिन इस बात से यह चीज कहां प्रूव होती है कि भारत में संसदीय प्रणाली है? ठीक है, नहीं होती। मंत्री परिषद लोकसभा के प्रति उत्तरदायी है, मंत्री परिषद लोकसभा के प्रति उत्तरदायी है। अब इस सवाल पे आओ, देखो तुम्हें दिख रहा होगा कि पार्लियामेंट के बारे में यह कहा जाता है कि भारत की जो संसद है, भारत की जो संसद है, जब लोकसभा चुन के जाती है, दो मिनट मेरी बात सुनना, ठीक है, दो मिनट मेरी बात सुनना, कि जब लोकसभा चुन के जाती है तो उस लोकसभा में क्या बनता है, एक मंत्री परिषद बनता है, जिसको क्या कहते हैं, जिसको कहते हैं काउंसिल ऑफ मिनिस्टर। ठीक है जी, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर कहते हैं। ये जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर होती है, आर्टिकल 75 अनुच्छेद 75 ये कहता है कि जो लोकसभा का मंत्री परिषद है वो कलेक्टिवली, ऐसा नहीं है कि केवल एक मंत्री होगा वो लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होगा, नहीं, लोकसभा का जो मंत्री परिषद है वो कलेक्टिवली रिस्पॉन्सिबल है लोकसभा के लिए। और लोकसभा में कौन लोग बैठे हैं, लोकसभा में वो लोग बैठे हैं जो भारत के लोगों द्वारा सीधे तौर पर चुन के वहां पर पहुंचते हैं। ठीक है, तो आंसर क्या हो जाएगा कि भारत में संसदीय प्रणाली है क्योंकि मंत्री परिषद लोकसभा के प्रति उत्तरदायी है, मंत्री परिषद लोकसभा के प्रति उत्तरदायी है। D will be the right answer of this question. इस सवाल का जो सही आंसर होगा, इस सवाल का जो सही जवाब होगा, वो सही जवाब क्या होगा, डी होगा। मेरी बात समझ गए? इज इट राइट? क्लियर है? चले नेक्स्ट पे। हाँ भाई बताओ, चलो ठीक है, नेक्स्ट बताओ, नेक्स्ट बताओ। हाँ बिल्कुल बिल्कुल ध्रुव, बताओ भाई आंसर क्या आएगा इसका, कि जो लोकटक लेक है वो कहां पर है, लोकटक झील जो है वो किस राज्य में स्थित है?
आंसर आ गया सी, रितु का आ गया सी, ओके, जोनाली का भी आ गया सी। चलो देखें, करें एक बार। देखो ये कहता है लोकटक झील किस राज्य में स्थित है, तो ठीक है, फैक्चुअल सवाल है, मणिपुर में है तो मणिपुर में है। अब इसमें और तो कुछ मैं समझा नहीं सकता आपको, बट मैं आपको एक बात बता सकता हूं इसमें कि नॉर्थ ईस्ट की ताजे पानी की सबसे बड़ी झील है। दिल लिख लेना इस चीज को कि it is the largest fresh water lake of the north east. और एक नेशनल पार्क है Keibul Lamjao, L A M A J H O है या जे ओ है, काबुल लामजो, ये एक राष्ट्रीय नेशनल पार्क है, ये नेशनल पार्क यही है, ठीक है। और ये इसको क्या कहते हैं, इसको क्या दर्जा मिला हुआ है, लिख लेना इस चीज को, नोट कर लेना। इस नेशनल पार्क को दर्जा मिला हुआ है कि यह फ्लोटिंग नेशनल पार्क है, फ्लोटिंग नेशनल पार्क है, ठीक है, तैरता हुआ नेशनल पार्क है। बात समझ आ गई? देखो इसके बारे में तो मैं आपको कुछ और बता नहीं सकता कि लोकटक झील कहाँ है, आप कहोगे कहाँ है, सर मणिपुर में है, ठीक है, मैं क्या बताऊं इसमें, बट मैं आपको दो बातें बता सकता हूं कि यहां पे आपका क्या है, काबुल लामजो नेशनल पार्क है। काबुल लामजो नेशनल पार्क क्या है, फ्लोटिंग नेशनल पार्क है। और इसके अलावा कि पूर्वोत्तर राज्यों की, नॉर्थ ईस्ट की सबसे बड़ी, सबसे बड़ी लार्जेस्ट फ्रेश वाटर लेक है, ताजे पानी की झील है, लार्जेस्ट फ्रेश वाटर लेक है। समझ आ गई बात? C will be the correct answer. हाँ सी हो जाएगा, C will be the correct answer of this question. ठीक है, कर लोगे? आ गया समझ में? Is it right, is it okay, all fine with this? किसी को कोई समस्या, किसी को कोई तकलीफ है तो बताओ। नेक्स्ट पे चलते हैं, नेक्स्ट बताओ। हाँ फ्लोटिंग, जोनाली आपको पता होगा फ्लोटिंग नेशनल पार्क। और यार लाइक तो कर दो एक बार इस सेशन को, या नहीं करोगे? नहीं करोगे क्या? दुश्मनी है कोई, समस्या है कोई?
चलें, देखो ये ना, ये सवाल, ये सवाल कई एग्जाम में पूछा गया है, कई एग्जामों में, एक में नहीं कई एग्जामों में, कि भारत का जो परिसीमन आयोग है, परिसीमन आयोग मतलब जो देखता है कि कितनी सीटें होनी चाहिए, किस एरिया में कितने लोग हैं कितने नहीं हैं। परिसीमन आयोग के अनुसार किसी राज्य विधानसभा में सदस्यों की अधिकतम संख्या कितनी हो सकती है? तो सदस्यों की अधिकतम संख्या जो है वो कितनी हो सकती है? ध्रुव कह रहे हैं 550 हो सकती है, ठीक है जी। और ये कह रहे हैं कि कितनी हो सकती है? 500 हो सकती है ईशा। तो ईशा का आंसर ठीक है, 500 राइट आंसर होगा। ध्रुव 550 नहीं होगा, 500 होगा। B will be the correct answer of this question. किसी भी राज्य में विधानसभाओं में विधानसभा की जो अधिकतम सीटें हो सकती हैं वो अधिकतम सीटें कितनी हो सकती हैं? 500 हो सकती हैं। B will be the correct answer of this question. नहीं नहीं नहीं, कंफ्यूज नहीं होना है, कंफ्यूज नहीं होना है। इसमें, इसमें होता है कंफ्यूजन, मैं इस बात को डिनाई नहीं कर रहा, मैं इस बात को मना नहीं कर रहा, होता है कंफ्यूजन, कोई बड़ी बात नहीं है इसमें, लेकिन 500 सीटें होंगी, 550 नहीं होंगी, ठीक है। चलो नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट बताओ, बताओ भाई, ये कुछ हिमनद हैं, ग्लेशियर हैं, ग्लेशियर को हिंदी में हिमनद कहते हैं। Sir please check. Dhruv, I have already checked and if you have any proof then please tell me that it, it is 550. अगर आपके पास कोई प्रूफ हो तो मेरे पास एक बार भेजिएगा, मैं भी अपनी चीजों को करेक्ट करूं, ठीक है, कोई बात नहीं है, हो सकता है कुछ मिस्टेक हो जाए, मेरे से मिस्टेक हो जाए, आपसे हो जाए, क्योंकि इन चीजों पे डिबेटेबल है तो ठीक है, तो मेरे को आप यहाँ पे बता दीजिएगा, ठीक है। बताओ क्या आएगा। ये कहता है कि ग्लेशियरों और स्थानों का निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा सुमेलित नहीं है, कि कौन सा जो युग्म है वो सुमेलित नहीं है। तो ये कहता है नुब्रा घाटी, नुब्रा वैली। तो आपको पता है नुब्रा वैली जो है, ठीक है, नुब्रा वैली आपकी कहां पे है? लद्दाख में है, ये तो सही है, ठीक है। मिलाम ग्लेशियर, मिलाम हो गया, भागीरथ खरक हो गया। देखो आपके जम्मू कश्मीर में जो है वो ग्लेशियर कौन से पड़ते हैं? एक तो सियाचिन पड़ता है, सियाचिन है, ठीक है, हिस्पार है, हिस्पार है, बाल्टोरो है, सियाचिन, हिस्पार, बाल्टोरो, ये आपके कहां पे पड़ते हैं? जम्मू कश्मीर के एरिया में पड़ते हैं। उत्तराखंड जो है वहां पे आपका मिलाम हो गया, ठीक है, गंगोत्री ग्लेशियर हो गया, गंगोत्री, गंगोत्री से कौन सी नदी निकलती है आपकी? भागीरथी। भागीरथी फिर किससे मिलती है? अलकनंदा से। और भागीरथी और अलकनंदा मिलकर क्या बनाती हैं? गंगा बनाती हैं। तो गंगोत्री ग्लेशियर से भागीरथी निकलती है और अलकनंदा निकलती है सप्तोपंथ से, सप्तोपंथ से, और दोनों मिलकर क्या बनाती हैं? गंगा बनाती हैं। लेकिन अगर गंगा का उद्गम स्थल पूछा जाए कि गंगा का उद्गम स्थल कौन सा हिमनद है, तो आप आंसर करेंगे कि गंगा का उद्गम स्थल गंगोत्री हिमनद है, गंगोत्री ग्लेशियर है। ठीक है, इसमें कंफ्यूज नहीं होना है, लिख लेना क्लियरली। भागीरथी जो है वो कहां से निकलती है? गंगोत्री से निकलती है। अलकनंदा है वो सप्तोपंथ से निकलती है। फिर अलकनंदा में आपका क्या पड़ता है? विष्णु मठ पड़ता है, उसके बाद नंद प्रयाग पड़ता है, उसके बाद कर्ण प्रयाग पड़ता है, उसके बाद रुद्र प्रयाग पड़ता है, जहां पे चार नदियां और आके मिलती हैं, जो जोशी मठ पड़ता है। ठीक है, मैं बता देता हूं एक बार, इस प्रकार से आपका ये आपकी क्या है? भागीरथी, भागीरथी नदी है ये, ठीक है। ये अलकनंदा है। अलकनंदा में यहां पे एक नदी आके मिलती है जिसका नाम है धौली गंगा, धौली गंगा, या फिर इसी का नाम है विष्णु गंगा, विष्णु गंगा। और ये जगह है, इस जगह का नाम है विष्णु मठ, विष्णु मठ, या फिर जिसको कहते हैं जोशी मठ, जोशी मठ। दूसरी जगह जो है वो है आपकी नंद प्रयाग, नंद प्रयाग। जो नंद प्रयाग है वहां पर नंदाकिनी रिवर आके मिलती है, नंदाकिनी, ठीक है। उसके बाद क्या आता है आपका? कर्णप्रयाग, कर्णप्रयाग, कर्णप्रयाग में आपकी पिंडर रिवर आके मिलती है, पिंडर, ठीक है। उसके बाद क्या पड़ता है? रुद्रप्रयाग, रुद्रप्रयाग। और रुद्रप्रयाग में कौन सी रिवर आके मिलती है? मंदाकिनी। तो मंदाकिनी माता पार्वती का नाम है, रुद्र भगवान शिव का नाम है। तो रुद्र और जो माता पार्वती हैं वो कहां पे आके मिलते हैं? रुद्रप्रयाग में। और ये अलकनंदा और ये भागीरथी दोनों जब यहां मिलती हैं तो ये है देवप्रयाग। और देवप्रयाग के बाद इस नदी का नाम क्या हो जाता है? गंगा नदी हो जाता है। समझ आ गई बात? ठीक है। तो गंगोत्री ग्लेशियर जो है वो गंगोत्री गंगा का हिम वो है, ओरिजिन है। बागा ग्लेशियर हिमाचल में है, सही है। जेमू ग्लेशियर, जेमू ग्लेशियर अरुणाचल में नहीं है, जेमू ग्लेशियर सिक्किम में है। जेमू हो गया, एक और है लोनाक, लोनाक भी यही है, ठीक है। जेमू हो गया, लोनाक हो गया, ये कहां पे है? आपके सिक्किम में है। आपके हिमालय के पश्चिमी तरफ, हिमालय के पश्चिमी भाग में बहुत सारे हिमनद हैं, बहुत सारे ग्लेशियर हैं। पूर्वी भाग में हिमनद नहीं है, क्योंकि हिमालय की शेप ऐसे है, ऐसे, ठीक है। और ऐसे शेप होने के कारण ये जो एरिया है, पूर्वी क्षेत्र है, ये भूमध्य रेखा के नजदीक पड़ता है, और भूमध्य रेखा के नजदीक पड़ता है तो उस क्षेत्र में गर्मी होगी, और गर्मी होगी तो इस क्षेत्र में ग्लेशियर नहीं बनते, हिमनद नहीं बनते, इस क्षेत्र में हिमनद बनते। समझ आ गई बात? हाँ भाई, किसी को कुछ पूछना है तो पूछ लो। तो सवाल का आंसर होगा वो डी होगा। D will be the correct answer of this question. Is it right? Is it okay?
और यार ना एक बार ना रिप्लाई कर दो सारे लोग, जितने भी लोग हो, एक, एक बार सारे लोग रिप्लाई कर दो। हाँ भाई, ध्रुव, मेघा, जोनाली, रितु, ईशा, रिप्लाई कर दो एक बार सभी लोग। क्लियर है? ओके, चलो चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट बताओ, ऑल क्लियर है? ओके, बताओ तो इस सवाल का आंसर क्या होगा। निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। चुंबी घाटी, चुंबी वैली, नाथुला और जेलेपला के पहाड़ी दर्रों के माध्यम से सिक्किम से जुड़ी हुई है। ये बड़ा ही फेमस है कि जो चुंबी वैली है, चुंबी घाटी है, वो नाथुला और जेलेपला जो कि आपके ईस्टर्न जो पूर्वी हिमालय है, पूर्वी हिमालय में दर्रे पड़ते हैं, जो कहाँ से जुड़ी हुई है? नाथुला और जेलेपला के पहाड़ी दर्रों के माध्यम से सिक्किम से जुड़ी हुई है। बिल्कुल सही है। दूसरा कहता है सिपकिला कनेक्ट्स हिमाचल प्रदेश विद तिब्बत। ये जो सिपकिला है ना, ये पता है तिब्बत से कैसे कनेक्ट करता है कि सिपकिला से एक नदी भारत में प्रवेश करती है जिसका नाम है सतलज रिवर। जो सतलज नदी है जो हिमाचल प्रदेश में प्रवेश करती है, तो सतलज नदी कौन से दर्रे से प्रवेश करती है? शिपकिला दर्रे से भारत में प्रवेश करती है। ठीक है, कोई हजारों बार ये सवाल पूछा गया होगा अलग-अलग एग्जाम में कि सतलुज नदी भारत में कौन से दर्रे से प्रवेश करती है, तो सतलुज नदी भारत में शिपकिला दर्रे से प्रवेश करती है। समझ आ गई बात? तो लिख लेना इस चीज को, नोट कर लेना। तो ये दोनों चीज ठीक है, इसमें तो कुछ ऐसा है नहीं खास। ठीक है, C will be the correct answer, C इस सवाल का राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, C will be the correct answer of this question. Is it okay, is it right? बताओ एक बार। हाँ भाई, किसी को डाउट है तो बोलो एक बार। I think होगा नहीं कोई डाउट। सो, आज इस सेशन को, इस जर्नी को, इस एपिसोड को, इस कहानी को मैं ख़त्म करना चाहूँगा, क्योंकि आज होली है, रंगों का त्यौहार है। और एक बार फिर से मेरी तरफ से, हरियाणा अड्डा 24/7 पूरी टीम की तरफ से आप सभी को होली की, आपके परिवार को, आपके चाहने वालों को और आपके चाहने वालियों को होली की हार्दिक शुभकामनाएं।
लेकिन ये जो शब्द है मेरे कि होली की हार्दिक शुभकामनाएं, ये मात्र शब्द नहीं होने चाहिए। हम वास्तव में आपको होली विश करना चाहते हैं और उसके लिए मैं और हमारी हरियाणा अड्डा 24/7 की पूरी जो टीम है वो पूरी टीम आपके लिए बहुत ही बेहतरीन ऑफर जो है वो लेके आई है। तो वो ऑफर क्या है वो आप एक बार देख लीजिए कि आपको सिंपली गूगल ओपन करना है और यहाँ सर्च करना है आपको अड्डा 24/7। यहाँ जैसे ही आप अड्डा 24/7 सर्च करते हैं, सबसे पहले लिंक को ओपन कर दीजिए और यहाँ पे चले जाइए ऑल कोर्सेज। ये जो ऑल कोर्सेज है यहाँ आपको सेलेक्ट कर लेना है स्टेट एग्जाम, और स्टेट एग्जाम में ऑब्वियसली आप हरियाणा पे जाएंगे तो हरियाणा में आपको यहाँ पे एक बैच दिखाई देगा और उस बैच का जो नाम है वो उस बैच का नाम है हरियाणा महापैक। जैसे ही आप हरियाणा महापैक पे क्लिक करेंगे, डबल वैलिडिटी बारह प्लस बारह, दो साल की वैलिडिटी, एक हजार घंटे की क्लासेस, बारह सौ बहत्तर टेस्ट सीरीज, छह सौ पैंतीस ई बुक्स, बारह सौ छियालीस वीडियोज और हरियाणा के जितने भी मेन एग्जाम हैं वो सारे एग्जाम इसमें आपके कवर हो रहे हैं। तो आपको सिंपली बाय नाउ करना है और यहाँ पे कोड लगा देना है वाई एट वन सेवन और आप इस कोर्स को परचेज कर सकते हैं सिर्फ एक हज़ार चौरानवे रुपये में। तो it is a minimal price, ये सबसे मिनिमल प्राइस है। और इसके अलावा आप देख पा रहे थे कि हर स्लाइड पे मेरी जो टेलीग्राम आईडी थी वो लगी हुई थी। अगर आपको आपकी तैयारी से संबंधित किसी भी प्रकार का डाउट है तो आप मुझसे कॉन्टेक्ट करें। तो इसी नोट के साथ आज मैं इस सेशन को, इस जर्नी को, इस एपिसोड को, इस कहानी को खत्म करना चाहूंगा। मुलाकात होती है नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए हंसते रहिए, पढ़ते रहिए, लड़ते रहिए, झगड़ते रहिए। इस वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट जरूर करना है। जय हिंद, जय Bharat, okay bye bye, see you.